तो आज भाई एक lecture में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को फोड़ देंगे, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव फोड़ने से पहले यहाँ पर एक सवाल लिखा हुआ है, इसको पढ़ लो और अगर हिम्मत है किसी में तो आंसर दे दो इसका। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ये चैप्टर पहले cbse ने टर्म फर्स्ट में था ये, लेकिन cbse ने इसको टर्म फर्स्ट से हटाकर टर्म टू में डाल दिया। क्यों डाला, पहला सवाल मेरा ये है, cbse ने इसको टर्म टू में क्यों डाला? कौन बच्चा बताएगा ये बात? और सारे बच्चे सेशन को शेयर कर दो, लाइक कर दो, और <clears throat> बहुत एक क्लास में पूरा चैप्टर आपका हो जाएगा। ATC army thank you, good afternoon. Gulam Shubani, stylish Rajput, Ghanshyam Das, hello. Internet की प्रॉब्लम थी थोड़ी तो मैं इसलिए लेट हो गया बच्चों, थोड़ा सा इंटरनेट प्रॉब्लम कर रहा था। लेकिन stylish Rajput, I am new here, आप नए तो नहीं हो, आप तो पुराने बच्चे हो, ऐसी बातें मत करो। विजय मीणा, सतीश कुमार, रुचिका, सेतु कुमार, ये सवाल देखिए, the polarization of electromagnetic wave is in A, the direction of electromagnetic and magnetic field, the direction of electric field, the direction of magnetic field can not be polarized. इसका आंसर कोई बच्चा दे सकता है, मैंने अपनी टाइट पहली टाइल पर ही ये फोटो लगा रखा है। कौन बच्चा आंसर देगा, ए, बी, सी या डी? हेलो रिया बाड़ीवाल, सेतु कुमार, विजय मीणा, गुलाम शुबानी ए दे रहे हैं आंसर। आपको चूज करना है ए, बी, सी या डी। मैं देखता हूं कितने बच्चे सही आंसर दे पाएंगे। A, B, C, D box, क्योंकि देखो लॉकडाउन की खबरें मिल रही हैं कि लॉकडाउन लग सकता है, इलेक्शन भी पीछे जा सकते हैं, तो गर्म पानी देना। तो सभी बच्चे जो हैं इसका आंसर देंगे ए बी सी डी में से। सारे बच्चे दे रहे हैं यहाँ पर A answer, the direction of electric and magnetic field. Question simple सा है, the polarization of electromagnetic wave is in. कौन बच्चा सही आंसर दे सकता है इसका, जल्दी बताओ। और ये सवाल आपके एग्जाम में भी आ सकता है, ये सवाल आपके एग्जाम में आ सकता है बच्चों। तो यहां पर सब बच्चे ए बोल रहे हैं, लेकिन इसका आंसर है बी। पहला आंसर है बी बच्चों। तो बी को मैं काला कर रहा हूं यहां पर, हालांकि मैं रेड कर रहा हूं क्योंकि ये व्हाइट बोर्ड है, बट यहां पर इसका आंसर बी है। तो पहला सवाल आपका ज्यादातर बच्चों का गलत हो गया, कोई बात नहीं। The polarization of electromagnetic wave is in the direction of electric field. तो ये ध्यान रखिएगा कि जो पोलराइजेशन होता है, जब आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का पोलराइजेशन करते हो तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड का पोलराइजेशन होता है, दोनों का नहीं होता। मतलब मैग्नेटिक फील्ड को हम पोलराइज नहीं कर सकते हैं। अरे पढ़ने वालों, अरे पढ़ने वालों, पोलराइजेशन केवल इलेक्ट्रिक फील्ड का हो सकता है। बी आंसर आएगा।
पेपर सब्जेक्टिव आएगा, लेकिन इस सवाल को कर सकते हैं ऐसे, when we polarize electromagnetic wave which part of it get polarized. और cbse ये भी कह चुकी है कि हम पेपर में सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों मिक्स भी कर सकते हैं। आपने शायद पढ़ा नहीं होगा, cbse ये बात क्लियर कर चुकी है कि पेपर ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव दोनों हो सकता है इस बार भी। कितने बच्चों को ये बात पता थी, यस, यस और नो? कितने बच्चों को ये बात पता थी कि पेपर सब्जेक्टिव के साथ ऑब्जेक्टिव भी आ सकता है? लाइक करिए जिनको पता थी ये बात, और जिनको नहीं पता थी वो भी लाइक कर दो एक बार। मैं आपके लाइक से चलता हूं, मेरी एनर्जी आप हो, मेरी एनर्जी आप हो। और अगर आपका टर्म फर्स्ट अच्छा नहीं हुआ तो टर्म टू को फोड़ना है इस बार। प्रॉमिस करिए सर फोड़ देंगे टर्म टू को, फिजिक्स को। और आज मैं आपको ईएम वेव एक बार में ही करवा दूंगा, एक लेक्चर में ही। आपको बस दो काम करने हैं, शेयर करना है और आपको इसको लाइक करना है। <clears throat> मैं देख रहा हूं किस किस बच्चे ने लाइक कर दिया और मैं उन्हीं बच्चों के नाम शाउट करूंगा यहाँ पर। प्रॉमिस करिए फोड़ देंगे सर, फोड़ देंगे इंग्लिश में क्या कहते हैं? Let's crack it. Anurag Tyagi और physics educator, teaching physics for JEE, NEET, CBSE examiner, आठ साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस। हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उसको जरूर आप सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें। बग्स बाउंटी प्रोग्राम में आप शामिल हों। अगर आपको कुछ गलत लगता है तो आप बग्स बाउंटी प्रोग्राम के थ्रू उसको रिपोर्ट कर सकते हैं और प्राइज भी जीत सकते हैं। ठीक है, ये बहुत शानदार चीज़ है। आप मेरे कोड के साथ ATC10 के साथ प्लस या फिर आइकनिक कोर्स ले सकते हैं। प्लस के फायदे क्या हैं? लाइव क्लास चलती है, weekly test, structure course, unlimited access, और आइकनिक के तो और भी ज़्यादा फायदे हैं। और आजकल फीस बहुत कम हो गई है और इस कोड के साथ टेन परसेंट फीस आपकी और ज़्यादा कम हो जाएगी। अमल सर, अगर वायरस बहुत फैल रहा हो तो बच्चों के सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव मिलेंगे। हाँ बेटा, अगर देखो लॉकडाउन लग जाता है <coughs> कंप्लीटली तो फिर पेपर ऑनलाइन होगा। Personal guidance, study planner, study material, expert guideline, test analysis, चिंता मत करिए। एक बार सभी बच्चे अपने टर्म फर्स्ट का स्कोर बता दीजिए कितना है अंदाजे से, पैंतीस में से कितने नंबर एक्सपेक्ट कर रहे हो आप लोग टर्म फर्स्ट में, कमेंट कर दीजिए मुझे। मैं किसी का नाम शाउट नहीं करूंगा, इसलिए आपके मार्क्स में बस देखूंगा कि आप कितने नंबर एक्सपेक्ट कर रहे हो, इतना मुझे बता दीजिए। और ये मेरे हाथ में क्या है ये कमेंट करके बताइए। अरे पढ़ने वालों, अरे पढ़ने वालों, एनसीईआरटी निकाल लो, अरे पढ़ने वालों, होए, अरे पढ़ने वालों, अरे पढ़ने वालों, टर्म टू फोड़ेंगे, प्रॉमिस कर डालो, हे टर्म टू फोड़ेंगे, प्रॉमिस कर डालो।
तो ये है टर्म टू का। इस देखो टर्म फर्स्ट में ये बुक जो है पार्ट वन है इसमें, लेकिन ई एम वेव तो इसी में दे रखा है ना। तो आज आपको इस चैप्टर को पढ़ने में इतना मजा आने वाला है, आप सोच नहीं सकते भाई। आप कहोगे सर मजा आ गया, ऐसा लग रहा है एनसीईआरटी छप गई यहाँ पर। कितने बच्चे चाहते हैं कि चैप्टर उनका छप जाए, छप जाए बिल्कुल ब्रेन में। तो आपने जो मार्क्स मुझे भेजे हैं वो मैंने देख लिए हैं, आपके मार्क्स मैं देख चुका हूँ। और आपके मार्क्स की जो मैंने इसलिए पूछे हैं क्योंकि मैं इससे प्लानिंग करूँगा, Strategy बनाऊंगा कि आपको मुझे किस तरह पढ़ाना है। अब hello Anjali, Vinay Pandey state board से हैं। देखो मेरे पढ़ाने का तरीका ऐसा है कि चाहे स्टेट बोर्ड हो, cbse हो, आईसीएसई हो, काउंसिल हो, कोई भी बोर्ड हो, हरियाणा बोर्ड हो, पंजाब, यूपी, बिहार, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, या फिर आप आईबीएसई बोर्ड के भी बच्चे हो। मैं आईबी के बच्चों को पढ़ाता हूँ। आईबी आप जानते होंगे, शायद नहीं जानते होंगे, मुझे पता नहीं है। आईबी एक बोर्ड होता है, इंटरनेशनल बैकुलरेट, उसके बच्चे भी पढ़ाता हूँ। तो मेरी पढ़ाई के बाद आपको किसी बोर्ड में भी दिक्कत नहीं आएगी। क्लियर? यहां पर क्या है, इस टेबल में क्या है बच्चों? नीट वाले बच्चों को तो बहुत ही फायदा है। कल मुझे कई बच्चों ने कमेंट किया था, सर आपके पढ़ाने से मेरा नीट का भी फायदा हो रहा है। तो यार मुझे बड़ा अच्छा लगा जब बच्चे ने कहा। स्पैमर्स तो आते ही हैं, कोई बात नहीं, स्पैमर्स को पैसे मिलते हैं इस बात के, <laughs> आने दो उनको। <laughs> ये भी जरूरी होते हैं, ठीक है। देखिए प्लस कोर्स की फीस अगर देखें, चौबीस महीने की फीस है पच्चीस हजार रुपये, और यहाँ पर इस कोड के बाद हो जाती है केवल बाईस हजार पांच सौ रुपये। क्या बात है, आज तो क्लियर दिख रहा है एकदम से। ये देखिए फीस का कितना कम हो गया। प्रॉमिस करो भैया आपका कोड यूज करके जरूर एक बार हम कोर्स लेंगे, subscription A T C ten, this is the code. लेकिन अगर आप छह महीने का लेते हो, क्योंकि अब छह महीने टर्म टू में बचे हुए हैं भाई, वैसे ही दस हजार रुपये में, लेकिन यार और भी कम हो गया। ये देखिए अगर आप A T C ten code लगाते हो तो नौ हजार रुपये का हो जाता है, मतलब कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं फीस है यार ये। इस क्वालिटी में जो टीचर यहाँ पर एक्सपीरियंस पढ़ा रहे हैं Unacademy प्लेटफॉर्म पर, मतलब दस दस बीस बीस साल के एक्सपीरियंस टीचर पढ़ा रहे हैं। ऐसे नहीं कि कोई भी आया और पढ़ाना शुरू कर दिया, ऐसे नहीं, बहुत ज़्यादा लंबी प्रोसेस से सारे सर्टिफिकेट चेक होते हैं, टेस्ट होते हैं, वीडियो बनानी पड़ती है, एक बहुत लंबा प्रोसेस होता है जब आप unacademy में आ पाते हो। यकीन मानिए मैं इतने साल से पढ़ा रहा हूं, मतलब मुझे पसीने आ गए कि जिस तरह सिलेक्शन प्रोसेस है यहाँ पर, और मैंने इतने बड़े बड़े कोचिंग्स में, स्कूलों में पढ़ाया है, लेकिन unacademy में टीचर बनना आसान नहीं होता है। तो देखिए नौ हजार रुपये में आपको A T C ten code के साथ मिल जाएगा। आइकनिक की अगर देखेंगे तो आइकनिक का भी छह महीने का कोर्स कुल सत्रह हजार रुपये का है, लेकिन यहाँ पर इस कोड के बाद केवल पंद्रह हजार रुपये रह जाते हैं और आपको रामबाण नोट्स फ्री मिल जाते हैं। अनुराग सर के फिजिक्स के स्पेशल नोट्स, रामबाण नोट्स स्पेशली फॉर Unacademy बच्चा गैंग मैंने यहां पर तैयार कर दिए। <laughs> स्पैमर्स का भी स्वागत है। अभिषेक शर्मा, ये क्या तुम कोड लगा के पढ़ा पढ़ रहे हो भाई यहाँ पर? <laughs> अभिषेक शर्मा, ये तो आप फ्री में पढ़ रहे हो ना भाई, स्पेशल क्लास भी फ्री होती है। Unacademy is the largest platform जो सबसे ज्यादा फ्री कंटेंट देता है बच्चों को पूरे देश के अंदर, शायद वर्ल्ड के अंदर मेरे ख्याल से। तो ये देखिए unacademy के ऑफर चल रहे हैं इस टाइम प्लस बच्चों के लिए हैं, छठी क्लास से बारहवीं तक के प्लस बच्चों के लिए। अगर आप बारह महीने का कोर्स लेते हो तो आपको बच्चों यहां पर छह महीने का कोर्स फ्री मिल जाता है। अरे पढ़ने वालों, ये आ गया lecture जबरदस्त तरीके से, यहां पर आ जाओ सारे बच्चे, फोड़ेंगे मिलकर। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को इलेक्ट्रोमैग, अरे पप्पू भैया ये क्या, कहां बैठे हो, करंट लग जाएगा। अरे पप्पू भैया क्या कर रहे हो ये, हटो यहां से, हटो हटो हटो। अरे ओ भाई, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के आगे बैठा है यार, समझाओ कोई इसको भाई, कोई बहुत नालायक बच्चा है यार ये, हटो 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 यहां से। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से डर नहीं लगता तुम्हें? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से डर नहीं लगता साहब, फिजिक्स से डर लगता है। <laughs> तो देखो यहां पर मैं आपको बता दूं, तो मैं बता दूं, ये जो बच्चे यहां पर हैं ये पेड लोग होते हैं जो कमेंट कर रहे हैं ना, पेड कमेंटर, इनको करने दो, इनको पैसे नहीं मिलेंगे फिर, जब तक ये स्पैमिंग नहीं करेंगे इनके पेमेंट रुक जाएगा, करने दो। तो देखो, an electron oscillating with a frequency of three into ten to power six hertz would generate, ये सवाल है, इसका आंसर दे सकते हो, दे दो। ए बी सी डी, ये देखो ये चार ऑप्शन दे रखे हैं मैंने, ये चार ऑप्शन दे रखे हैं, ए बी सी डी और ये बॉक्स है यहां पर, बताओ क्या आंसर आएगा। और देखिए आपका जो पूरा चैप्टर है इसको मैंने यहां पर डिवाइड कर दिया है और पूरे चैप्टर को डिवाइड करके मैंने यहां पर आपको समझाया है। देखिए Anjali Yadav, Sanu Srivastava, Aditya Gupta, Ghulam Shubani A, stylish Rajput A, Aditya Gupta B, Sanu Srivastava radio wave, Ruchika Gupta B. सारे बच्चे आंसर करो। ऊल जलूल कमेंट्स पर ध्यान मत दो, हमारी एक ही पॉलिसी है बच्चों, लेट्स क्रैक इट। अगर आप चाहते हो कि आप कुछ बड़ा करो लाइफ में तो इग्नोर करो, आंसर करने की कोशिश करिए, आंसर करने की कोशिश करिए बच्चों। सारे बच्चे फोड़ दो, फिजिक्स को ध्यान दो। देखो सबसे टफ पेपर जो आया है फिजिक्स का आया है, सबसे टफ पेपर। टर्म वन में बच्चों को पसीने आ गए जिन्होंने बहुत पढ़ाई कर रखी थी उनको भी। सबसे आसान पेपर आपको पता होगा कौन कौन से पेपर आसान आए, आप खुद कमेंट करो। लेकिन सबसे हार्ड पेपर सबने माना, मैं नहीं कह रहा हूं, सबने माना कि सबसे हार्ड पेपर था फिजिक्स का पेपर। और बच्चे क्या करते हैं, सबसे ज्यादा टाइम उसी को देते हैं जो उनको आता है। ये देखिए, electromagnetic wave, their characteristics, their transverse nature, electromagnetic spectrum, radio wave होती है, माइक्रोवेव होती है, infrared, visible, ultraviolet, X rays, gamma rays. और यहां पर देखिए मैंने एक सवाल पूछा सीधा सा आपसे, an electron An electron oscillating with a frequency 3 into 10 to power 6 hertz would generate X-ray, ultraviolet ray, radio waves. तो इसका सही आंसर है रेडियो वेव्स। क्या आंसर है? रेडियो वेव्स। क्या आंसर है? Radio waves. I think C answer किस किस का ठीक हुआ? सर मैं स्कूल से क्लास ज्वाइन करता हूँ, अभी लंच चल रहा है, मैंने कभी भी जब सकता हूँ मेरा नाम ले लो। Hello ATC army ATC 10, thank you very much Karan. अच्छा Karan Onkar, oh sorry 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 sorry. Hello Karan, hello बेटा, मोबाइल लेके जा रहे हो स्कूल में तो देख लेना, थोड़ा ध्यान रखना। सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, Aditya Gupta, thank you very much. तो यार किस किस का आंसर ठीक हुआ जल्दी बताओ मुझे, और अपने दोस्तों को शेयर कर दो, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दो ताकि वो भी आ जाएं। ठीक है, तो अब हम शुरू करते हैं। Why this chapter was not included in term 1? ये चैप्टर टर्म 1 में क्यों नहीं था? इस चैप्टर को टर्म 1 में क्यों नहीं डाला जबकि फर्स्ट बुक में है? ये बहुत बड़ा सवाल है यहाँ पर। टर्म 1 में चैप्टर क्यों नहीं दिया गया? ऐसा क्या था कि इस चैप्टर को टर्म 1 में नहीं दिया गया? असल में इस चैप्टर का लॉजिक क्या है देखो, एक तो cbse सिलेबस कम करना चाहती थी, cbse सिलेबस कम करना चाहती थी, कम चाहती थी टर्म 1 के लिए, क्योंकि cbse को पता था कि पेपर टफ आएगा और बच्चे और लोड मान जाएंगे। प्लस इस चैप्टर का लिंक ऑप्टिक्स से भी है, ऑप्टिक्स से कनेक्टेड चैप्टर है, ऑप्टिक्स से कनेक्टेड है। हेलो जल्दी, कनेक्टेड है ये चैप्टर, ऑप्टिक्स से कनेक्टेड है, इसलिए इसको यहां पर डाल दिया गया है। लेकिन बच्चे आंसर नहीं कर रहे हैं अभी भी। The electromagnetic wave do not transport, electromagnetic wave क्या ट्रांसपोर्ट नहीं करती? जल्दी कौन आंसर देगा सबसे पहले? सबसे पहले कौन आंसर देगा बच्चा? Good evening Manvi, good evening Karan, Ruchika, बताओ बच्चों इनमें से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्या ट्रांसपोर्ट नहीं करती? तो मैंने आपको बता दिया, <coughs> बहुत से बच्चों ने मुझसे पूछा था कि भैया ये चैप्टर तो फर्स्ट बुक में आया था, तो इस बुक में से क्यों निकाल दिया इसको, क्योंकि ये ऑप्टिक्स से कनेक्टेड है और cbse थोड़ा आपका सिलेबस भी कम करना चाहती थी, इसलिए चैप्टर को यहाँ पर डाला गया है। The electromagnetic wave do not transport energy, charge, momentum, information. तो याद रखिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इनमें से क्या नहीं करती? कौन बच्चा बताएगा? सारे बच्चे सोचेंगे सर मैं तो ए लगा रहा हूं, कोई कहेगा मैं बी लगा रहा हूं, कोई लगेगा सी, डी, और यहां पर मैं सर लिख दूंगा क्योंकि online plus offline paper, online sorry objective plus subjective paper हो सकता है। तो मुझे पता है आप लोग क्या सोच रहे होंगे, आप सोच रहे होंगे कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो होती हैं वो इंफॉर्मेशन नहीं ले जाती। I know this, आप यही सोच रहे होंगे, है ना, यही सोच रहे हो ना बच्चों?
लेकिन बच्चों इसका आंसर सही क्या है, कौन बच्चा बताएगा? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इनमें से क्या नहीं ले जाती? Who can tell? Electromagnetic wave charge को ट्रांसपोर्ट नहीं करती हैं। B, B is the correct answer, B is the correct answer. Electromagnetic waves do not transport charge. Information तो बहुत ले जाती हैं, इतनी इंफॉर्मेशन ले जाती हैं कि आप सोच नहीं सकते। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के द्वारा ले जाई जाने वाली इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा होती है और इसके अंदर से हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन पता चल जाती है। क्लियर हुआ? सबको समझ में आ रहा है? सबको क्लियर हो रहा है ना? चलो अब नेक्स्ट होती क्या है, what are electromagnetic wave. Electromagnetic wave को ध्यान से देखिए आप, ये मैंने एक थ्री डी मॉडल लिया है यहाँ पर। असल में इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड से मिलकर बनने वाली वेव्स को हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कहते हैं। इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड से मिलने वाली वेव को हम क्या बोलते हैं? Electromagnetic waves. इस तरह समझिए, मेरे पास ये क्या है, ये क्या है मेरे पास, ये दो क्या है मेरे पास, जल्दी बताओ। ये दो हैं पेंचकस, इनको आप स्क्रू ड्राइवर भी कहते हो। तो ये क्या चीज़ है, देखिए इधर जा रहा है, ये इधर जा रहा है और ये परपेंडिकुलर है, ये इधर, ये परपेंडिकुलर, देखो ये देखो ये देखो, देख रहे हो आप, ये इधर, ये परपेंडिकुलर। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जो वेव होती है ये दो तरह के फील्ड से मिलकर बनती है और इसमें एक इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, एक मैग्नेटिक फील्ड होता है। तो फिर आप सोचोगे सर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव किधर होती है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव किधर होती है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव इन तीन दोनों के परपेंडिकुलर होती है। अगर आप इसको मान ले तो एक्स एक्सिस में, इसको वाई एक्सिस में, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव किधर होगी? जेड एक्सिस में। किधर होगी? जेड एक्सिस में। और इसके लिए इक्वेशन भी लिखेंगे हम। देखिए मैं दो इक्वेशन लिखूंगा, ई एक्स बराबर E naught sine K Z minus omega T, E X बराबर E naught sine K Z minus omega T. ये इक्वेशन इलेक्ट्रिक फील्ड को रिप्रेजेंट कर रही है, ये इक्वेशन इलेक्ट्रिक फील्ड को रिप्रेजेंट कर रही है। और B, B Y is equal to B naught sine K Z minus omega T. अब कौन बच्चा है जो मुझे बताएगा कि इस सिंबल के अंदर, इसको तो हम बाद में देखेंगे, ऐसा कौन बच्चा है? देखो यहां पर जो रेड कलर से आपको दिख रहा है ना, रेड कलर से, ये रेड कलर वाली वेव जो है ये एक्चुअल में कौन सी वेव है बताओ, आप देखिए ध्यान से। और मैग्नेटिक वेव कौन सी है, इलेक्ट्रिक वेव कौन सी है? इलेक्ट्रिक वेव को ब्लू कलर से दिखाया गया है, इलेक्ट्रिक वेव को ब्लू कलर से दिखाया गया है। तो मैं ब्लू कलर से इलेक्ट्रिक वाली को इस तरह करता हूं, आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिक वेव को ब्लू कलर से दिखाया, मैग्नेटिक वेव को किससे दिखाया है? रेड कलर से। तो मैं इसको रेड कलर से दिखा दूंगा, ये ध्यान से देखिए, रेड कलर से।
ये वेक्टर जो ई आप देख रहे हो, ये ई वेक्टर, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है, और ये बी वेक्टर कौन सा है, मैग्नेटिक फील्ड। तो अगर एक्स एक्सिस पर इलेक्ट्रिक फील्ड लिया हमने, एक्स एक्सिस पर इलेक्ट्रिक फील्ड लिया, वाई एक्सिस पर मैग्नेटिक फील्ड लिया, तो what is the direction of electromagnetic wave? Z. याद रखिए, अगर कोई टीचर आपसे पूछे कि बेटा इलेक्ट्रिक फील्ड चल रहा है एक्स डायरेक्शन में, कि यस सर। बेटा मैग्नेटिक फील्ड किधर चल रहा है? सर वाई डायरेक्शन में। तो बेटा मैग्नेटिक जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव वो किधर चल रही है? सर जेड डायरेक्शन में। कभी आपने सोचा एक बाप के दो बेटे हैं, एक का नाम इलेक्ट्रिक फील्ड और एक का नाम है magnetic field. Electric field X direction में चल रहा है, मैग्नेटिक फील्ड वाई डायरेक्शन में चल रहा है, तो बाप किधर चलता है? बाप चलता है जेड डायरेक्शन। बाप किधर चलता है? Z direction. अमाल बिल्कुल, सूरज कुमार जेड डायरेक्शन में। चलो अब मेरा एक सवाल है आपसे, कौन बच्चा आंसर देगा देखते हैं। Only intelligent will answer, only for, only for smart बच्चा गैंग, स्मार्ट बच्चा गैंग। देखते हैं स्मार्ट बच्चा गैंग कौन सा है हमारा। ओनली फॉर स्मार्ट बच्चा गैंग। चलो, एक फादर है, ये फादर है, फादर, इसके दो बच्चे हैं। एक बच्चा है ये, इस बच्चे का नाम है ई एक्स, एक बच्चे का नाम है magnetic, uh, B X, sorry B Y. तो इस बाप के ये बाप है, ये बाप और ये बेटे, बेटे को मैं, इस बेटे का नाम है पप्पू बेटा, पप्पू बेटा, इस बेटे का नाम है गप्पू बेटा, गप्पू बेटा, और ये है पप्पू बेटा। और पप्पू बेटा जा रहा है एक्स डायरेक्शन में, पप्पू बेटा किधर जा रहा है? एक्स डायरेक्शन में। गप्पू बेटा किधर जाता है? वाई डायरेक्शन। ये किधर जाता है? एक्स डायरेक्शन में। तो आपको बताना है बाप किस डायरेक्शन में जाएगा, बाप यानी कि फादर किस डायरेक्शन में जाएगा, किसकी तरफ जाएगा, किसकी तरफ जाएगा, बाप किस बेटे की तरफ जाएगा। ऑप्शन ए पप्पू की तरफ, ऑप्शन बी गप्पू की तरफ, option C none of these. चलिए, ओ ये रो रहा था अभी, क्यों? So he is the new member, she sorry she is the new member of our family. और ये हो गई है अब एक महीने की, नहीं तीन हफ्ते की है। और इनका नाम क्या है?
इनका नाम है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, इनका नाम रखा है हमने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ईएम वेव। तो ईएम वेव से मिल लीजिए आप। ये अभी तीन हफ्ते की हैं और अभी ये बहुत छोटी हैं और इनको हमने रेस्क्यू किया था करीब एक महीने पहले इनकी माँ को। उसके बाद वो बच्चे हुए और ये जो है सरवाइव कर गई। सो हेलो बोल दीजिए सबको, hello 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 बोल दीजिए। तो नज़दीक से देख लो, कह रही है नज़दीक से देखना चाहती हूँ मैं, ये देख लीजिए। To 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 EM wave, EM wave. चलिए चलिए, बाय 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 बाय, जाओ जाओ। सो ये थी ईएम वेव। और मैंने आपसे पूछा था कि एक बाप के दो बेटे हैं, पप्पू एंड गप्पू, और पप्पू चलता है एक्स डायरेक्शन में, गप्पू चलता है वाई डायरेक्शन में। तो आपको बताना था बाप किसके पास रहेगा, किस बेटे की तरफ जाएगा बाप। तो कितने बच्चों ने सही आंसर दिया है? वाह, एक लेक्चर में हो जाएगा। सानू श्रीवास्तव, दो वेक्टर जब परपेंडिकुलर होते हैं तो उसका रिजल्टेंट बीच से होता है। क्या बात है। इसका आंसर आएगा नन ऑफ दीज। जो फादर है वो जाएगा जेड डायरेक्शन में, यानी कि जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती हैं वो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में नहीं चलती, वो एक अलग ही डायरेक्शन में चलती हैं। और ये इक्वेशन याद रख लीजिएगा, ई एक्स बराबर E naught sine K Z minus omega T और B Y is equal to B naught sine K Z minus omega T. अब आपसे मैं पूछता हूं के क्या है? के होता है वेव नंबर। के का नाम क्या है? वेव नंबर। और इसको हम लिखते हैं टू पाई अपॉन लैम्डा। के का नाम क्या है? टू पाई अपॉन लैम्डा, याद रखिएगा इसको। और लैम्डा क्या होती है? लैम्डा का मतलब होता है wave length. Wave length, lambda का मतलब क्या होता है? वेव लेंथ, ठीक है। अब बहुत से बच्चों को ये नहीं पता होता सर वेव लेंथ क्या होती है, तो मैं आपको बता दूं। ये देखो, ये वेव जा रही है इस तरह, तो ट्रफ और क्रस्ट, यहां से यहां तक की डिस्टेंस या फिर क्रस्ट से क्रस्ट की डिस्टेंस, ये लैम्डा होती है। टू कंसेक्यूटिव क्रस्ट से क्रस्ट या ट्रफ से ट्रफ, ट्रफ से ट्रफ या क्रस्ट से क्रस्ट की डिस्टेंस को हम लैम्डा कहते हैं। लैम्डा का मतलब होता है वेव लेंथ, और जो के होता है उसको बोलते हैं वेव नंबर, एंड के की वैल्यू होती है टू पाई अपॉन लैम्डा, ठीक है। और बच्चों ये देखो डायरेक्शन शो कर रहा है वेव की, ये डायरेक्शन किसकी शो कर रहा है? इस इक्वेशन को देख के आप समझ सकते हो। इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन क्या है? एक्स, और वेव की डायरेक्शन ये होती है। मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या है? वाई, और वेव की डायरेक्शन ये होती है। सब बच्चे बताइए समझ में आ गया क्या? मैंने आपको इक्वेशन देखकर समझा दिया पूरा। किसी भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की इक्वेशन देखने के देखकर आप ये पता लगा सकते हो वेव किधर चल रही है। देख लीजिए ध्यान से, इलेक्ट्रिक फील्ड किधर चल रहा है? एक्स डायरेक्शन में। ये मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये मैक्सिमम मैग्नेटिक फील्ड है, साइन फंक्शन है दोनों, और K is the wave number, Z is the direction of wave. जो के के साथ मल्टीप्लाइड होता है एक्सिस, तो वो डायरेक्शन होती है वेव की, जो वेव की चलने की डायरेक्शन होती है। ओमेगा क्या होता है?
ओमेगा होता है एंगुलर वेलोसिटी। क्या होता है? एंगुलर वेलोसिटी। और इसकी वैल्यू होती है ओमेगा की, आपको पता ही होगा, two pi upon T. Omega होता है टू पाई अपॉन टी। तो सब कुछ बता दिया मैंने आपको। अब इस सवाल पर आते हैं वापस। आपके बोर्ड पर एक सवाल लिखा हुआ है, इस सवाल को आप पढ़ लीजिए, इस सवाल को आप पढ़ लीजिए और सवाल को पढ़ के मुझे आंसर करिए इस क्वेश्चन का। मैं देखना चाहता हूं आपका आंसर क्या है। सवाल को पढ़ लीजिए, सवाल को। Select the wrong statement about EM waves. Select the wrong statement. इनमें से गलत क्या है? EM waves are transverse in nature, travel in free space at special speed of at speed of light, are produced by accelerating charges, travel in all media with same speed. बताइए इनमें से गलत स्टेटमेंट है ईएम वेव के बारे में। ए बी सी डी, एक स्टेटमेंट गलत है और सारे स्टेटमेंट ठीक है। So which option is correct? कौन बच्चा आंसर दे रहा है? Who is answering? Wrong statement. Select the wrong statement about EM waves. Who is answering me? Yes, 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 yes. जल्दी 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 जल्दी। एनीबडी? मैं देख रहा हूं कितने बच्चे आंसर कर रहे हैं। तो यार इसका आंसर सारे बच्चों का आ गया मेरे पास, और मैं देख रहा था कि रॉन्ग स्टेटमेंट कितने बच्चे सही देते हैं। तो इसका आंसर है बच्चों, जिन्होंने सही किया उनके लिए कॉन्ग्रेचुलेशन, जिनका गलत हो गया डी। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव सारे मीडियम में एक ही स्पीड से नहीं चल सकती, मीडियम बदलने से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की स्पीड बदल जाती है। जितना डेंसर मीडियम होता है उतनी स्पीड कम हो जाती है, और जितना रेयरर मीडियम होता है उतनी स्पीड ज़्यादा हो जाती है। क्लियर? हाँ, डिटेल lecture होगा अनुराग प्रजापति, पढ़ाई पे ध्यान दे लो बेटा, सवाल पूछोगे तो समझ में नहीं आएगा कुछ भी। मैंने आपको अब तक क्या क्या बताया? नंबर वन मैं रिपीट कर रहा हूं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्या होती है? A wave which consist of electric and magnetic fields is known as electromagnetic wave. Number two, मेरे कमरे में या आपके आसपास, क्या आप मुझे एग्जांपल दे सकते हो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का? आपके आसपास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव कहाँ है? आपके आसपास सबसे आसान एग्जांपल, आपके आसपास, आपके आसपास ईएम वेव का सबसे बढ़िया एग्जाम्पल, सबसे बढ़िया एग्जाम्पल कौन देगा? आपके आसपास सबसे बढ़िया एग्जाम्पल कौन देगा बच्चा?
जल्दी बताइए और लाइक कर दीजिए। आपके आसपास, सबके आसपास, मेरे आसपास भी, इवन जो आप मुझे देख पा रहे हो, it is due to that example जो मैं पूछ रहा हूं आपसे, आप मुझे देख पा रहे हो बिकॉज वो एग्जाम्पल आपके आसपास है। तो देखिए आप इतने इंटेलिजेंट बच्चे हो, बिल्कुल सही। Light, not only sunlight, any form of light actually is the best example of EM wave, best example of EM wave. और आपको पता है ये जो लाइट आप देखते हो, क्या इसके अंदर एक ही तरह की वेव है, बहुत तरह की वेव है? कितने बच्चों को बात पता है कि लाइट के अंदर एक तरह की वेव है, बहुत सारी वेव हैं, और उन सब की वेवलेंथ होती है अपनी अपनी। और जैसे मेरी टी शर्ट का कलर क्या है बताओ, और ये जो unacademy का लोगो बना हुआ है, ये वाला, ये वाला, इसका कलर क्या है? उल्टा दिखता है। इस लोगो का कलर क्या है, इसका कलर क्या है, मेरे फेस का कलर क्या है, इस पेन का कलर क्या है, और इस पेंसिल का कलर क्या है, और इस पेचकस का कलर क्या है, अलग अलग बताइए। ये सब अलग अलग कलर के हैं। क्या आप पहचान सकते हो इन कलर्स को बच्चों? क्योंकि दुनिया में आप कह रहे हो ब्लैक, आप कह रहे हो वाइट, तो सच बताऊं तो दुनिया में कलर नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। जिसको आप कलर कहते हो उसको बेसिकली साइंस में वेवलेंथ कहा जाता है। हर चीज़ जिस कलर की दिखती है उस कलर की नहीं होती है। कलर जैसी कोई चीज़ है ही नहीं। अगर आप लाइट को ख़त्म कर दो, जैसे कुछ लोग हम देखते हैं कि दुनिया के अंदर एक कलर वाली बहुत ज़्यादा लड़ाई चल रही है, ब्लैक लाइफ मैटर्स, एक ये हैशटैग वो हुआ था वायरल। तो कुछ लोग भेदभाव करते हैं कलर के हिसाब से चीज़ों में, तो नहीं करना चाहिए क्योंकि कलर तो होते ही नहीं है। असल में everything is based on light, everything is based on light. आप बताइए मुझे, क्या हमें कलर के बेस पर भेदभाव करना चाहिए भाइयों बहनों? अरे पढ़ने वालों, अगर लाइट नहीं होगी तो कोई कलर रहेगा ही नहीं, ना कोई लाल, पीला, काला, गोरा, वाइट, कुछ नहीं होगा। स्पेस में चले जाओ और दिखाओ अपना कलर क्या है आपका। लाइट के साथ सब कुछ होता है, लाइट के साथ सब कुछ होता है, ठीक है। इतने गाने बने हुए हैं इस बात के ऊपर, हम काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं, हम काले हैं तो क्या हुआ दिल वाले हैं, हम तेरे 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 चाहने वाले हैं, ऐसा गाना बना हुआ है ना। गोरे रंग पे ना इतना गुमान कर, ऐसे गाने हैं। और एक वो गाना है आजकल नया कि वो फोन तो हर चीज काली पसंद है लेकिन मुझे काला पसंद नहीं हूँ, इस तरह का गाना है। मैं भूल गया, वो लड़का है जो सिंगर है, पंजाबी सिंगर। तो रंग के ऊपर कितनी चीजें हैं, सोचिए, रंग के ऊपर कितना बड़ा साहित्य लिखा गया है, कितने सारे गाने बने हुए हैं, है ना। वो गाना कौन सा है याद हो तो आप बताइएगा मुझे। हाँ, वो मतलब वो गाना है कि लड़की को हर चीज काली पसंद है लेकिन मेरा काला रंग पसंद नहीं है, इस तरह का गाना। काका काका बिल्कुल। तो लाइट के बिना कोई कलर नहीं दिखेगा। अब कोई चीज हमें कैसी क्यों दिखती है, देखिए मैं आपको बताता हूं।
असल में ये चीज़ ब्लैक दिख रही है आपको, ये ब्लैक, मैं कह रहा हूँ ये ब्लैक है, तो कोई चीज़ क्यों दिखती है कैसी, कोई चीज़ कुछ कलर की क्यों दिखती है? क्योंकि जो चीज़ जिस कलर का, एक्चुअल में आप रेड कलर जो लाते हो वो रेड कलर नहीं होता है, वो एक्चुअल में रेड कलर नहीं होता है, वो चीज़ रेड कलर के वेवलेंथ को रिफ्लेक्ट करती है, वो चीज़ रेड कलर की वेवलेंथ को रिफ्लेक्ट कर देती है, बस इतनी सी बात है। हर कलर की अलग अलग वेवलेंथ होती है। अगर कोई चीज़ आपको रेड दिख रही है तो रेड कलर को रिफ्लेक्ट कर रही है, और अगर कोई चीज़ ब्लैक दिख रही है तो सारे कलर को एब्जॉर्ब कर रही है। ये टी शर्ट देख रहे हो आप, ये टी शर्ट जो है हर कलर को एब्जॉर्ब कर रही है, सारी वेवलेंथ को एब्जॉर्ब कर रही है, इसलिए ब्लैक दिख रही है। ठीक है, काका का गाना, कौन सा गाना है भूल गया, कौन सा लिबास, गाने के वर्ड क्या हैं? हाँ, काला ऐसा गाना है। तो काला और व्हाइट कलर कब दिखता है बताना, व्हाइट कलर कब दिखेगा? व्हाइट कलर दिखने का मतलब ये आपको व्हाइट कलर दिख रहा है क्यों? क्योंकि व्हाइट कलर हर चीज को रिफ्लेक्ट कर देता है। जो चीज व्हाइट दिखती है यानी कि वो हर चीज को क्या कर रही है, रिफ्लेक्ट कर रही है। Unacademy का लोगो, unacademy का लोगो व्हाइट दिख रहा है क्योंकि ये कलर को क्या करता है, सारी वेवलेंथ जो उसके ऊपर आ रही है उन सबको रिफ्लेक्ट कर रहा है, सबको रिफ्लेक्ट कर रहा है, इसलिए व्हाइट दिख रहा है। क्लियर? बोलो। हाँ बेटा, कॉपीराइट आ जाएगा, नया गाना है। What are electromagnetic waves, मैंने आपको बता दिया। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के अंदर इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड दो होते हैं, और मैं आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूं। देखो ये मेरे हाथ में क्या है, मुझे नहीं पता आप कितना मेरी बात को समझ रहे हो, लेकिन I am trying my best कि मैं आपको चीज़ें समझा पाऊँ। मैं अपना बेस्ट ट्राई कर रहा हूँ आपके लिए कि आपको मैं चैप्टर अच्छी तरह समझा दूँ, नहीं तो आपके लिए बहुत दिक्कत हो जाएगी। चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये चैप्टर आपके लिए बहुत ज़्यादा क्या है, इंपॉर्टेंट है। देखो इधर ये इलेक्ट्रिक वेव जा रही है, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, मैग्नेटिक फील्ड इधर, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, मैग्नेटिक फील्ड इधर, ऐसे जा रहा है। ये देखो ध्यान से, इधर जा रहा है, ऐसे जा रहा है, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव किधर चलेगी, इधर चलेगी। अब दिक्कत क्या होती है बच्चों के साथ कि बच्चे ना उस सब्जेक्ट को, फिजिक्स को, जिसका पेपर सबसे टफ आता है, उसको सबसे कम टाइम देते हैं, और जो पेपर इजी आते हैं उनको ज़्यादा पढ़ते हैं। मतलब जो सब्जेक्ट आपको आते हैं पहले से ही उनको आप बहुत टाइम देते हो, उन्हीं की आप क्लास ज़्यादा देखते हो, उन्हीं को आप ज़्यादा पढ़ते हो। लेकिन जो सब्जेक्ट आपको, आपके लिए चैलेंजिंग है, जो सब्जेक्ट आपके ईगो को तोड़ता है, जो सब्जेक्ट आपके ईगो को चैलेंज करता है, उसको आप टाइम नहीं देते, आप उससे भागते रहते हो, भागते रहते हो। इसलिए आपको इसका फिजिक्स को ध्यान देना पड़ेगा। फिजिक्स का टर्म फर्स्ट बहुत टफ आया है, है ना। तो इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रिक फील्ड इधर जा रहा है, मैग्नेटिक फील्ड इधर जा रहा है, ये ना ऑसिलेट करते रहते हैं, देखो ऐसे ऑसिलेट करते रहते हैं ऐसे। तो वेव किधर चलेगी, जेड डायरेक्शन में चलेगी, ऐसे वेव आपकी तरफ आएगी। देखो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर जा रहा है, मैग्नेटिक फील्ड इधर जा रहा है, तो वेव आपकी तरफ चलेगी, ऐसे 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 चलेगी। मैं पीछे से आता हूँ, देखो इलेक्ट्रिक फील्ड इधर, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे, तो वेव ये वेव ऐसे ऐसे चलती रहेगी। तो ये जो है इस तरह से वेव चलती रहती है।
मैम भाई पहली बात तो मैम नहीं हूँ, क्लास ट्वेल्थ एंड इलेवेंथ ऑर्गेनिक नहीं आती भाई, मैं फिजिक्स पढ़ा रहा हूँ, ऑर्गेनिक नहीं पढ़ा रहा हूँ दोस्त। गुलाम शुभान, लो भाई मैम बता रहा है, हद हो गई। असल में ज़्यादातर टीचर आजकल मैम ही है, तो बच्चों को हर टीचर मैम दिखता है। ये देख लो आप, ये दस साल के अंदर हुआ है। पहले गुरुजी होते थे गुरुजी, आजकल मैम होते हैं। आप सोच लो एक इतना चेंज आ गया है, जो कि अच्छी बात है। चलिए फीमेल एम्पावरमेंट अच्छी बात है। ये सवाल देखिए, according to Maxwell hypothesis a changing electric field gives rise to, कौन बच्चा देगा इसका answer? According to Maxwell hypothesis a changing electric field give rise to an EMF, electric displacement current, magnetic field, pressure gradient. Who will answer? Who will answer? Anybody? ध्यान से देखिए सवाल को, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। This question is very very important. इसको आप ध्यान से देखिए और आंसर करने की कोशिश करिए। ए बी सी या D. Very important question. Changing electric field से क्या पैदा होता है? कोई आपसे पूछे अगर कभी, आपने कभी सोचा अपने दिमाग से, आपने कभी सोचा ठंडे दिमाग से बैठकर, यार ये सब मैग्नेटिक फील्ड बोलते रहते हैं, मैग्नेटिक फील्ड आखिर मैग्नेटिक फील्ड पैदा कैसे होता है, आखिर पैदा कैसे होता है? आपने कभी सोचा बच्चों? सब यूज करते हैं वर्ड मैग्नेटिक फील्ड, कैसे होता है, सब बोलते हैं, सारे सब्जेक्ट में यूज करते हैं। मैग्नेटिक फील्ड यूनिट होती है टेस्ला, है ना। पैदा कैसे होता है? इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे पैदा होता है? इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करेंगे अगर, तो इलेक्ट्रिक फील्ड चार्ज से पैदा होता है। कोई चार्ज रखा है तो उसके आसपास एक इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस निकलती हैं और माइनस चार्ज को ऊपर से आती हैं। तो ये तो आसान हो गया। लेकिन मैग्नेटिक फील्ड कैसे पैदा होता है यार? आपने कभी सोचा बच्चों मैग्नेटिक फील्ड कैसे पैदा होता है? एक्चुअल में जब कोई चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, जब चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड होता है तो जो चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड होता है बच्चों, चेंजिंग इलेक्ट्रिक फील्ड ही मैग्नेटिक फील्ड को जन्म देता है। जो चीज पैदा हुई है उसका कोई तो फादर होगा, उसका कोई तो मदर होगी। जब भी कोई चीज पैदा होती है तो उसका कोई ना कोई पेरेंट्स तो उसके होते हैं। तो मैग्नेटिक फील्ड के पेरेंट्स कौन है? मैग्नेटिक फील्ड का पेरेंट है changing electric field. Magnetic field को पैदा करने वाले कौन है? Changing electric field. यहाँ मेल फीमेल नहीं होते हैं, ऐसे जानवर होते हैं जैसे अमीबा। बायोलॉजी के बच्चों को पता होगा अमीबा होता है। अमीबा अकेला ही मेल होता है, अकेला ही फीमेल होता है, उसी के अंदर मेल उसी के अंदर फीमेल, है ना। तो ऐसे ही electric field, changing electric field will give rise to magnetic field. So the correct answer will be C. The correct answer will be C. The changing electric field will give rise to magnetic field. तो करेक्ट आंसर इज सी। बताओ बच्चों, क्लियर हो गया सबको? समझ में आया सब बच्चों को? अब क्लियर है? एक बार सारे बच्चे लाइक कर दीजिए वीडियो को, जिन बच्चों ने अब तक लाइक नहीं किया वो लाइक कर दीजिए। सब बच्चे लाइक कर दें।
अब नेक्स्ट, अब नेक्स्ट चलते हैं। ये जो टेबल है इसको आप ध्यान से देखिए, different types of electromagnetic waves. ये पूरी टेबल मैंने एनसीईआरटी से ली है, आपके एनसीईआरटी का पेज नंबर 283, एनसीईआरटी पेज नंबर 283। ये टेबल ध्यान से देख लीजिए, इस टेबल से आपको बहुत कुछ जानकारी मिलने वाली है। रेडियो वेव्स, पहला होता है रेडियो वेव, फिर होता है माइक्रोवेव, फिर होता है इंफ्रारेड, फिर होती है लाइट, फिर होता है अल्ट्रावायलेट, फिर होती है एक्सरेज और फिर होती है गामा रेज। ठीक है, रेडियो वेव्स की वेवलेंथ ग्रेटर देन 0.1 मीटर, ये आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि आपके पेपर में से सवाल आ सकते हैं जो आपको एक पूरी दे देंगे कि बताओ इनमें से कौन सी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, सॉरी कौन सी इंफ्रा है, कौन सी लाइट है, कौन सी अल्ट्रावायलेट है, ये पूछेंगे आपसे। तो इसकी जो वेवलेंथ होती है रेडियो वेव्स की वो मोर देन 0.1 मीटर होती है। प्रोडक्शन कैसे होता है इनका? Rapid acceleration and deceleration of electrons in aerials. Note कर लीजिए इस बात को, इनका प्रोडक्शन कैसे होता है? Rapid acceleration and deceleration of electrons in aerials. और इनका डिटेक्शन कैसे करते हैं? रिसीवर्स, एरियल्स, एंटीना। एरियल का मतलब एंटीना। तो एंटीने दो तरह के होते हैं, एक होता है ट्रांसमीटर और एक होता है रिसीवर। जैसे मैं माइक लगाता हूँ तो एक माइक कैमरे में लगा होता है, एक माइक यहाँ लगा होता है मेरे। तो जो मेरे पास है वो क्या है? मेरे पास ट्रांसमीटर है, उधर क्या लगा हुआ? रिसीवर। तो इसका डिटेक्शन हम किससे कर सकते हैं? रिसीवर से कर सकते हैं। आपने देखा होगा जब हम एफएम सुनते रहते हैं और अगर कोई फ़ोन आ जाए तो फ़ोन में एक आवाज़ आने लगती थी पहले, टिंग टिंग कणा कणा कणा, ऐसे पता चल जाता था कि फ़ोन आने वाला है। कितने बच्चों ने एक्सपीरियंस किया है? कितने बच्चों ने एक्सपीरियंस किया है कि जब फ़ोन आने वाला होता था और हम गाने सुन रहे होते थे तो फ़ोन में एक आवाज़ आने लगती थी, क्योंकि जो फ़ोन होता है ना ये एक्चुअल में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को पकड़ सकता है और जो रेडियो वेव्स होती हैं वो भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती हैं, इसलिए फ़ोन के अंदर ही प्रॉपर्टी होती है कि फ़ोन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को <coughs> पकड़ सकता है। बच्चों नोट कर लिया आपने? नोट कर लिया नहीं कर लिया बताओ, कोई डाउट हो तो बता दो, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आप अभी सीरियसली नहीं ले रहे हो, बाद में आप सीरियसली जरूर लोगे, मुझे पता है। <coughs> ठीक है, माइक्रोवेव क्या होती है? माइक्रोवेव नाम से पता चल रहा है बहुत छोटी वेव। ये टेबल आप सब बुक में खोल लो अपने। अगर आपसे कोई पूछे इनकी वेव वेवलेंथ कितनी होती है, 0.1 मीटर से 1 एम एम तक। और इनका प्रोडक्शन कौन करता है? क्लाइस्ट्रॉन वॉल और मैग्नेट्रॉन वॉल। बस आपको याद रखना है क्लिस्ट्रॉन वॉल और मैग्नेट्रॉन वॉल। अब सवाल को घुमाएंगे कैसे? आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं हु प्रोड्यूस, सॉरी मैग्नेट्रॉन क्या प्रोड्यूस करता है, what is produced by magnetron, तो आप क्या लिखोगे? माइक्रोवेव्स। और माइक्रोवेव तो सबके घरों में होगा, माइक्रोवेव ओवन। अगर इसका यूज पूछ लिया किसी ने एग्जाम में तो आपको कुछ नहीं लिखना, आपको लिखना है microwave oven is the use of microwaves. और ये वेव्स जो होती हैं चीजों को गर्म कर सकती हैं, पॉइंट कॉन्टैक्ट डायोड्स इनका डिटेक्शन कर सकते हैं। इंफ्रारेड, इंफ्रारेड, जितनी भी आप गर्मी देखते हो दुनिया के अंदर, आजकल देखिए गर्मी कम है, तो जो गर्मी आप देखते हो ना, ये गर्मी किसकी वजह से है? ये गर्मी बच्चों इंफ्रारेड की वजह से है। अगर आजकल ठंड हो रही है ज़्यादा, इसका मतलब एटमॉस्फेयर के अंदर इंफ्रारेड कम हो गई है और दूसरी वेव की मतलब मात्रा ज़्यादा है। तो जो भी गर्मी आप देखते हो वो गर्मी सब कुछ, अ, any heat produced, any heat produced by anything, वो सब इंफ्रारेड की वजह से होता है। और बच्चों इनकी जो वेवलेंथ होती है वो होती है वन एम एम से लेके सात सौ एम एम तक, वाइब्रेशन ऑफ एटम्स और मॉलिक्यूल से पैदा होती हैं। और इनको पकड़ने के लिए, इनका डिटेक्शन करने के लिए हम क्या करते हैं, इनका डिटेक्शन करने के लिए प्यारे बच्चों हमारे पास होना चाहिए thermopiles, bolometer, infrared photographic films. अब आती है लाइट वेव्स, जो आपको दिखता है इसको बोलते हैं लाइट। हमें जो दिखता है ये लाइट वेव्स हैं। असल में हम पूरे Electromagnetic spectrum को नहीं देख सकते, हम केवल इसके लाइट स्पेक्ट्रम को देख सकते हैं। और ये होता है 700 नैनोमीटर से 400 नैनोमीटर तक इसकी wavelength. Electrons in atoms emit light when they move from one energy level to a lower energy level. यानी कि लाइट तब पैदा होती है जब इलेक्ट्रॉन एक एनर्जी लेवल से दूसरे एनर्जी लेवल में जाते हैं, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सॉरी लाइट पैदा होती है। और इनको डिटेक्ट करने का सबसे आसान तरीका हमारी आंखें, फोटोसेल्स और फोटोग्राफिक फिल्म। फोटोसेल्स को आर्टिफिशियल आइज भी कहा जाता है इसलिए क्योंकि फोटोसेल्स बेसिकली आर्टिफिशियल आइज की तरह भी काम कर सकती हैं। तो जो लाइट आप देखते हो एक्चुअल में ये लाइट भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का ही क्या है, एक पार्ट है। सर टर्म वन के कौन से चैप्टर करें कि Term 2 physics, क्या लिखा आपने, समझ आ जाए और नोट नीडेड। टर्म वन के सारे चैप्टर पढ़ने पड़ेंगे भाई आपको, सारे chapter. Ankur Patel sir mechanical properties of thermodynamics कब शुरू होगा? बहुत जल्दी होने वाला। नयाब अहमद हेलो, हाँ ये वन शॉट है। रेडियो गुलाम शुबानी नो लैग, बिल्कुल लैग नहीं है अभी, ठीक है। तो आपके सवाल से जवाब दीजिए। अल्ट्रावायलेट रेज क्या होती है? 400 नैनोमीटर से 1 नैनोमीटर तक, मैं सुनूंगा आपसे। अल्ट्रावायलेट रेज 400 नैनोमीटर से 1 नैनोमीटर तक होती हैं। Inner shell electrons in atoms moving from one energy to lower energy level पैदा करते हैं अल्ट्रावायलेट को, और इनको प्राप्त करने के लिए भी या इनको डिटेक्ट करने के लिए भी फोटोसेल्स या फोटोग्राफिक फिल्म का यूज किया जाता है। एक्स रेज क्या होती हैं आपको तो पता ही होगा। एक्सरे, भगवान ना करे किसी को एक्सरे करवाना पड़े। जब हमें कुछ हो जाता है प्रॉब्लम, हड्डी टूट जाती है, फेफड़ों में कोई इन्फेक्शन हो जाता है, तो हम क्या करते हैं, हम एक्सरे करवाते हैं अपना। और एक्सरे का क्या होता है, 1 नैनोमीटर, इसकी वेवलेंथ कितनी होती है, 1 नैनोमीटर से ten to power minus three nanometre, ठीक है बच्चों। और एक्सरे ट्यूब्स और इनर शेल इलेक्ट्रॉन्स इनको पैदा करते हैं, और इनको डिटेक्ट करने के लिए आपके पास फोटोग्राफिक फिल्म होनी चाहिए या गीगर ट्यूब्स होनी चाहिए या आयोनाइजेशन चैम्बर होने चाहिए। आपने अपना एक्सरे कभी देखा होगा किसी डॉक्टर के पास या किसी का एक्सरे आपके घर में हुआ हो या आपका हुआ हो, तो एक्सरे की जो फिल्म होती है उसको फोटोग्राफिक फिल्म भी कहते हैं। तो एक्सरेज को डिटेक्ट करने के लिए फोटोग्राफिक फिल्म चाहिए, यानी कि आप एक्सरेज के रास्ते में अगर फोटोग्राफिक फिल्म लगा दोगे तो वो उसको डिटेक्ट कर लेगा। गामा रेज क्या होती है?
Ghulam Shubani sir thermopiles bolometer क्या होता है? थर्मोपाइल्स बोलोमीटर बेटा एक, एक डिवाइस होती है जो हीट वेव्स को पकड़ लेती है, मतलब ये डिटेक्ट कर लेती है हीट वेव्स कैसी होती है। ठीक है गुलाम शुबानी। तो गामा रेज क्या होती है? गामा रेज की वेवलेंथ होती है less than ten to power minus three nanometre. Radioactive decay of the nucleus होता है इसमें, अगर आपका कहीं भी रेडियो एक्टिव डिके हो रहा हो तो गामा रेज पैदा होंगी। और इनका डिटेक्शन करने का तरीका वैसे कोई नॉर्मल लाइफ में तो नहीं होता, क्योंकि ये रेडियो एक्टिव वेव होती हैं, तो भाई इनसे बच के ही रहना और इनके पीछे आसपास मत जाना। इसी में मैंने आपको ये चीट शीट दे दी है, ये मैंने अपने हाथ से बनाई है पूरी, और ये मैंने यहाँ पर एक टेबल बनाई है जो कहीं नहीं मिलेगी आपको। इस टेबल में मैंने सारी वेव्स, Electromagnetic spectrum की सारी वेव्स एक्स्ट्रा भी देखो, माइक्रोवेव हैं, मार्कोनी, इंफ्रारेड, उनकी वेवलेंथ, उनकी फ्रीक्वेंसी, उनका डिटेक्शन, उनका यूज, देखिए सारे यूज जो एग्जाम में आ सकते हैं। तो कितने बच्चों को चाहिए ये, ये मैं आपको पीडीएफ मिल जाएगी, और ये आपको अगर चाहिए तो आप कमेंट करिएगा, <clears throat> ठीक है। और अगर आपको चाहिए तो आप प्लीज़ जो है, thank you believer, Ghulam Shubani, ये दिखेगा आपको चूंकि बहुत छोटा है, लेकिन जब आप इसको पढ़ोगे पीडीएफ में तो आपको दिख जाएगा, क्योंकि इतने बड़े बोर्ड पर ये नहीं आ सकता था, तो इसका हमने स्क्रीनशॉट लिया है। तो ये एक्चुअल में पूरा चैप्टर है, ये पूरा चैप्टर है वाला, पूरा चैप्टर एक पेज में, पूरा ईएम वेव, पूरा ईएम वेव चैप्टर एक पेज में, एक पेज में ये पूरा ईएम वेव चैप्टर है। किस किस को चाहिए कमेंट करिएगा, सर मुझे चाहिए, तो आप अगर कमेंट करोगे तो मैं भेज दूंगा आपको, ठीक है। मैक्सवेल इक्वेशन इन वैक्यूम, ये चारों इक्वेशन जो हैं कोर्स में नहीं रही है, अब काट दिया इनको, तो इनको आप मत पढ़ें, लेकिन अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हो तो ये चारों इक्वेशन आपको पढ़नी चाहिए। इसको बोलते हैं गॉस लॉ फॉर इलेक्ट्रिसिटी, इसको बोलते हैं गॉस लॉ फॉर मैग्नेटिज्म, ये तो आपने पढ़ रखा है, ये भी आपने पढ़ रखा है, फैराडे लॉ भी आपने पढ़ रखा है, एम्पियर मैक्सवेल को मिलाकर जो लॉ बना वो आपने नहीं पढ़ रखा होगा, लेकिन एम्पियर सर्किटल लॉ और मैक्सवेल लॉ को मिलाकर ये चार इक्वेशन बनती हैं, नीट और जेई के लिए इंपॉर्टेंट है। ये तीनों आप पढ़ चुके हो, ये चौथी आपस में जोड़ के बनाई गई है, यस और नो। तो ये चारों इक्वेशन उन बच्चों के लिए हैं जो नीट और जेई की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है बच्चों। अब ये सवाल आ गया यहाँ पर, Maxwell equation describe the fundamental law of, Maxwell equation किसका फंडामेंटल लॉ डिस्क्राइब करती है? इलेक्ट्रिसिटी का, मैग्नेटिज्म का, मैकेनिक्स का, D, both A and B. तो यार बिल्कुल आसान सवाल है, मैक्सवेल इक्वेशन किसके बारे में? Electromagnetic waves के बारे में। तो अगर ये सवाल का आंसर आपको देना हो तो मैक्सवेल इक्वेशन के अंदर या तो इलेक्ट्रिक फील्ड आ रहा है, मैग्नेटिक फील्ड आ रहा है, देख लो और कुछ नहीं है, या तो इलेक्ट्रिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड है। तो इसका आंसर क्या हुआ? इलेक्ट्रिसिटी, मैग्नेटिज्म, यानी कि बोथ ए एंड बी। तो सही आंसर क्या हुआ इसका? A B C D. Box क्या भरूं? डी को भरते हैं।
क्या भरें? डी को भरते हैं। और अगर आपने अभी तक आपका टर्म फर्स्ट बहुत अच्छा नहीं हुआ है या आप सेटिस्फाइड नहीं हो, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरा टर्म टू के लिए प्लस कोर्स आने वाला है, प्लस कोर्स आने वाला है, उसको आप ज़रूर ले लें। और एक एटलीस्ट आप छः महीने का प्लस कोर्स तो ले ही सकते हैं, मतलब लास्ट का तीन महीने का, तो आपको बहुत बेनिफिट होगा। एंड यूजिंग कोड ATC10 आप ये ज़रूर ले लें। स्टाइलिश राजपूत, पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगी unacademy का, जिसका लिंक यहाँ पर है। स्पीड ऑफ ईएम वेव कैसे निकालते हैं, क्या आपको पता है स्पीड ऑफ ईएम वेव क्या होती है? स्पीड ऑफ ईएम वेव होती है three into ten to power eight metre per second. तो अगर कोई आपसे कहे कि इसको प्रूव करो, prove that speed of EM wave is three into ten to power eight metre per second, अगर ये प्रूफ करने को आ जाए तो कैसे प्रूफ करेंगे इसको? कौन बच्चा है जो प्रूफ कर सकता है स्पीड ऑफ ईएम वेव? बताओ बच्चों। असल में आपको मैं बता दूं, जो स्पीड ऑफ ईएम वेव होती है ना, वो होती है सी बराबर one upon under root mu naught epsilon naught. ये देखो, और इससे पता चलता है कि लाइट जो है Electromagnetic wave होती है। Electromagnetic wave किस तरह होती है? क्योंकि इसके अंदर ये देखो मैग्नेटिक फैक्टर है और ये क्या है, इलेक्ट्रिक फैक्टर है। इसको बोलते हैं इलेक्ट्रिक परमिटिविटी, इसको बोलते हैं मैग्नेटिक परमिएबिलिटी। तो आपको प्रूव करना है कि लाइट की स्पीड सी बराबर three into ten to power eight होती है, उसके लिए फॉर्मूला चाहिए हमें। अब मैं क्या करूंगा, देखो आपको पता होगा one upon four pi epsilon naught की वैल्यू कितनी होती है, बताओ, nine into ten to power कितनी, ट्वेल्व। और भाई mu naught upon four pi की वैल्यू कितनी होती है, जल्दी बताओ, वो होती है ten to power minus seven. Equation number first, equation number two. Clear है? क्लियर समझ में आ रहा है? देख रहे हो आप? अब आपको इसमें से निकालनी है एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू, इसमें से म्यू नॉट की वैल्यू। तो कितना आसान है देखो, एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू कितनी होगी, एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू होगी four pi into nine into ten to power twelve. और म्यू नॉट की वैल्यू कितनी होगी, म्यू नॉट की वैल्यू होगी four pi into ten to power minus seven. अगर मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दूं तो एप्सिलॉन नॉट म्यू नॉट कितना आएगा, फोर पाई यानी कि sixteen pi square nine into ten to power, ये कितना है बारह, कितने पाँच, तो ये पाँच बचेगा। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम है किसी को? एनी प्रॉब्लम? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो बस आपके पास एप्सिलॉन नॉट म्यू नॉट आ गया, एप्सिलॉन नॉट म्यू नॉट। अच्छा sorry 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 बच्चों सॉरी, यहां से मुझे निकालना पड़ेगा फोर पाई एप्सिलॉन नॉट आएगा यहां से one upon nine into ten to power nine. तो यहां से मैं निकाल लूंगा एप्सिलॉन नॉट कितना आएगा, one upon four pi nine into ten to power nine, ये आएगा बच्चों। ये गलती हो गया। अब इसमें से हम क्या निकालेंगे, म्यू नॉट। इसमें से म्यू नॉट कितना आएगा, म्यू नॉट आएगा four pi into ten to power minus seven. अब कर लो आप आराम से, अब तो हो जाएगा। तो यार एप्सिलॉन नॉट म्यू नॉट निकालने के लिए प्रोडक्ट कर दो इनकी, तो four pi into ten to power minus seven into इसकी प्रोडक्ट करो One upon four pi into nine into ten to power nine. Four pi से फोर पाई कैंसिल। अब आपके पास बचा epsilon naught mu naught is equal to, देखो ये ऊपर ले जाओ आप, तो आपके पास क्या बचेगा, आपके पास बचेगा, इसको भी नीचे ले आता हूं मैं, one upon nine into ten to power sixteen. और अगर मैं इसका अंडर रूट लेता हूं तो अंडर रूट लेने पर इसका भी अंडर रूट हो जाएगा और ये बचेगा three into ten to power eight. और यही क्या होता है, speed of light. Hence proved, हमने प्रूव कर दिया कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की स्पीड क्या होती है, three into ten to power eight. I hope clear हो गया सबको। अब कोई दिक्कत तो नहीं किसी बच्चे को भी। हमने स्पीड निकाल दी बच्चों, three into ten to power eight speed निकाल दी हमने, ठीक है। क्लियर समझ में आया सबको? आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, यस सर लिखिए अगर समझ में आ गया हो तो। अब इस सवाल का आंसर बताइए, कौन बच्चा बताएगा? ये सवाल एग्जाम में आ सकता है, सब्जेक्टिव पेपर है, तीन नंबर में आएगा ये, कि prove that speed of light is equal to three into ten to power eight metre per second. अब ये क्वेश्चन ध्यान से देख लीजिए। Electromagnetic wave consist of periodically oscillating electric and magnetic vectors. Option A, in mutually perpendicular planes but vibrating with phase difference pi. Option B, in mutually perpendicular planes but vibrating with phase difference pi by 2. C, in randomly oriented planes but vibrating in phase. D, in mutually perpendicular planes but vibrating in phase. तो आपको बताना है ए, बी, सी या डी में से कौन सा ठीक है। बॉक्स में क्या लिखूं मैं, बॉक्स में कौन सा लिखूं, ए, बी, सी या डी? स्टाइलिश राजपूत का डी, चिंकी सिंह का डी। चलो भाई देखते हैं सारे बच्चे आंसर दे रहे हैं क्या। मुकेश, लगता है स्टाइलिश राजपूत का फेक अकाउंट है आज, क्योंकि वो बच्चा ऐसे कमेंट तो नहीं करता था। Suman Kumari, Vijay Meena, Gulam Shubhani sir D option red क्यों है? रुचिका सिंह, बताऊंगा अभी रेड क्यों है। सुशानी, सुमन कुमारी, रुचिका गुप्ता, आस्था दत्ता, सारे बच्चे आंसर करिए ताकि पता चल जाए कि कौन से बच्चे सही आंसर दे रहे हैं, कौन से बच्चे नहीं दे रहे हैं। फटाफट फटाफट करिए मुझे, मैं आपके आंसर देखना चाहता हूं। और इसका सही आंसर आएगा डी बच्चों, in mutually perpendicular planes but vibrating in phase. तो डी आंसर ठीक है। तो यहाँ पर मैं डी को काला कर देता हूँ, यहाँ पर तो मैं रेड कर रहा हूँ, आपको काला ब्लू करना है। और यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, डी लिखेंगे। आई थिंक क्लियर हो गया सबको। चलो भाई, तो ये भी आपकी समझ में आ गया है। नेक्स्ट, ये क्या है, व्हाट इज दिस? और ये आपकी बुक में है क्या? व्हाट इज दिस?
ये क्या है बच्चों, हु विल टेल? ये है आपका Electromagnetic spectrum का फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ का पार्टीशन। और यहाँ पर ये आपकी बुक में भी दे रखा है, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है इसको आप इस तरह पढ़ना काट के बीच में से। इधर फ्रीक्वेंसी दे रखी है, इधर वेवलेंथ दे रखी है, इससे आपको कुछ समझ में आएगा नहीं, इसलिए मैंने आपको ये वाली टेबल दे दी है बड़ी मेहनत करके। इसको आप पढ़ना, आपको इसमें से कुछ भी समझ में नहीं आएगा, मुझे पता है, तो इसको मैंने दे दिया है क्योंकि इसको भी आप देख लेना एक बार। फिगर नंबर 8.5 है, लेकिन मैंने इसका जो सिंप्लीफाइड डायग्राम है वो यहाँ पर बना दिया है पूरा। इस टेबल से पढ़ के आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, और यहाँ पर, यहाँ पर आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, तो इसको आप छोड़ देना, ठीक है। अब मैं आपको एक एक करके समझाता हूँ रेडियो वेव्स क्या होती हैं। ये आपकी एनसीईआरटी से लिया हमने, जिससे आपको पता चल जाए कि एनसीईआरटी पढ़ने से क्या फायदा होता है। Radio waves are produced by the accelerated motion of charges in conducting wires. They are used in radio and television communication system. They are generally in the frequency range from 500 kilohertz to about 1000 megahertz. The AM amplitude modulated. AM की फुल फॉर्म, जहां पर भी आप AM देखो, AM की फुल फॉर्म होती है एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड। और FM की फुल फॉर्म क्या होती है? फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन क्या होती है? Frequency modulation, amplitude modulation, frequency modulation. तो ये यहां पर देखिए क्लियर, एकदम बिल्कुल क्लियर। इनकी फ्रीक्वेंसी रेंज क्या होती है? 500 किलो हर्ट्ज से 1000 मेगा हर्ट्ज तक। आपने इनको सुना होगा, जो ये हमारे रेडियो वाले होते हैं, जब आप एफएम सुनते हो, खासकर आप आकाशवाणी सुनते हो, तो कहते हैं हम 819 किलो हर्ट्ज से बोल रहे हैं। सुना आपने कभी दिल्ली आकाशवाणी को? हम 819 किलो हर्ट्ज से बोल रहे हैं। तो किलो हर्ट्ज कितने हैं देखिए, 1000 मेगा हर्ट्ज तक है, 500 किलो हर्ट्ज से, यानी कि अभी बहुत सारी फ्रीक्वेंसी बची हुई है उनके पास। एम्पलीट्यूड जो होता है वो स-, वो यूज होता है दूरदर्शन में। दूरदर्शन का जो चैनल होता है वो एएम वेव यूज करता है, और जो प्राइवेट कंपनी के चैनल होते हैं ये ज़्यादातर एफएम वेव्स को यूज करते हैं। एफएम वेव मतलब frequency modulated waves. Higher frequencies up to 54 megahertz are used for short wave bands. TV range from 54 megahertz से 890 मेगाहर्ट्ज तक। ये मैं क्यों लगा रहा हूँ, जिससे आपको पता चल जाए इसमें से क्या क्या पढ़ना है। इसके ऊपर सवाल आ सकता है, जहां जहां पर मैं लाइन खींच रहा हूं इसके ऊपर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं। एफएम जो होता है, जिसको आप सुनते हो, इसका मतलब होता है फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड। आप दुकान पे जाते हो, अंकल एक एफएम देना, <laughs> अंकल आपको एफएम कहां से देंगे? एफएम का मतलब होता है फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड, यानी कि आपको बोलना चाहिए अंकल एक ट्रांजिस्टर दे दो, अंकल आप, अंकल आप एक ट्रांजिस्टर दे दो। एफएम की फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? 88 मेगाहर्ट्ज से 108 मेगाहर्ट्ज तक होती है। Cellular phones use radio waves to transmit voice communication in the ultra high frequency UHF band. अब ये सवाल अगर एग्जाम में आ गया कि जो मोबाइल फोन होते हैं, सेलुलर फोन्स, वो कौन सी वेव यूज करते हैं, तो आप बोलोगे रेडियो वेव्स इन यूएचएफ। यूएचएफ का मतलब अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी, यूएचएफ का मतलब, ये मैं एक एक बात लिख रहा हूं। अभी आपके साथ दिक्कत क्या होती है, जब आपको पढ़ाते हैं तब आप सीरियसली नहीं सुनते हो, फिर एग्जाम में आप रोने लगते हो।
Ultra high frequency. N CBSE वाले कितना भी पेपर इजी बना लें, फिजिक्स को कभी इजी नहीं करेंगे, उन्हें पता है फिजिक्स क्या चीज़ है, अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी। इसलिए फिजिक्स पढ़ना और फिजिक्स पढ़ाना दोनों ही मुश्किल काम होते हैं, क्योंकि फिजिक्स में जितना भी टीचर मेहनत कर ले तब भी रिस्क रहता है उसको, और बच्चे को भी कितनी मेहनत करके भी रिस्क रहता है। इसलिए मैं कह रहा हूँ पढ़ाई कर लो सीरियसली। तो यूएचएफ का मतलब अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी, और मोबाइल फोन यूज करते हैं इसको, मोबाइल फोन, ठीक है। फिजिक्स मेमोरी बेस्ड नहीं है भाई, फिजिक्स में दिमाग लगाना पड़ता है। How the these waves are transmitted and received is described in chapter 15। Chapter 15 को बताएंगे कि वेव चलती कैसे हैं। अब यहाँ पर कुछ सवाल हैं, क्वेश्चन है the electromagnetic waves, option A B C D. आपको चार ऑप्शन दिख रहे होंगे। Travel with the speed of sound, B travel with same speed in all media, C travel in free space with the speed of light, और D do not travel through a medium. तो आप ये मत सोचना कि रेड वाले ही आंसर सही है। चलो आंसर दो जल्दी। रेड वाले आंसर को सही मत समझना, गलती भी हो सकती है आपसे। ओके, रेड वाले आंसर को आप ये मत सोचना कि रेड वाले ही आंसर ठीक हैं, गलत भी हो सकते हैं, यही मैं आपसे कह रहा हूं। मैंने रेड कलर क्यों किया है, इसका एक रीजन है, पर इसका रीजन ये नहीं है कि रेड कलर वाले आंसर सही है। चिंकी सिंह, गगनदीप, रुचिका गुप्ता, गुलाम शुबानी, सबके आंसर आ रहे हैं हमारे पास। तो यार देखो इसका आंसर है बच्चों सी आंसर ठीक है, और सी आंसर को मैंने ब्लैक कर दिया, बिल्कुल ये भी रेड वाला सही हो गया, आपकी बल्ले बल्ले हो गई। तो मैं बॉक्स में क्या लिखूं जल्दी बताओ, बॉक्स में लिखूंगा मैं सी। अब क्वेश्चन नंबर ये हो गया हमारा। अब क्वेश्चन नंबर ये, which of the following type of radiations are radiated by an oscillating electric charge? Which of the following type of radiations are radiated by an oscillating electric charge? एक इलेक्ट्रिक चार्ज ऑसिलेट कर रहा है सर, उसके अंदर से क्या निकलेगा, समझ रहे हो? एक इलेक्ट्रिक चार्ज ऐसे ऑसिलेट कर रहा है तो क्या निकलेगा उसके अंदर से? ओह, ऐसे ऑसिलेट कर रहा है, इलेक्ट्रिक चार्ज ऑसिलेट करेगा, उसके अंदर से क्या निकलेगा बच्चा? इलेक्ट्रिक, मैग्नेटिक, थर्मो इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। तो इसका आंसर भी क्या है? डी आंसर है इसका। तो D answer is correct, D answer is correct. याद रखोगे, भूल जाओगे, प्रॉमिस करिए। मैंने यहां पर आंसर लिख दिए क्योंकि ये कोई मेंटी क्विज नहीं हो रहा है, अगली क्लास में इसका मेंटी होगा। नेक्स्ट क्लास जब होगी हमारी मंडे को, तो मंडे को इसका मेंटी होगा 3 बजे इस चैप्टर का, तब मैं देखूंगा आप कितने सही आंसर देते हो। आज चूंकि मैं आपको कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं इसलिए मैंने आंसर आपको फटाफट बता भी रखे हैं ताकि मेरा टाइम बच जाए। मंडे को आएंगे मेंटी लेने, मंडे को आएंगे मेंटी लेने। मंडे को मेंटी में कौन कौन आ रहा है बताओ? इसका मेंटी मंडे को होगा। माइक्रोवेव्स, ये फोटो किसका है? ये क्या है भाई? ये क्या है बच्चों?
ये क्या है? ये एनसीईआरटी का फोटो है, पता है आपको? ये पेज मैंने एनसीईआरटी से लिया है। व्हाट इज दिस? ये क्या है? माइक्रोवेव, बिल्कुल माइक्रोवेव्स। अब देखो लोगों ने इसका नाम रख दिया माइक्रोवेव ओवन। ओवन, ओवन मतलब चूल्हा, ओवन का मतलब चूल्हा, ओवन क्या होता है? चूल्हा। चूल्हा गांव में चूल्हा होता है, गांव में, हमारे गांव में तो <coughs> आज भी मिट्टी का चूल्हा है। तो मिट्टी का चूल्हा ऐसा होता है, देखो मिट्टी से बनाते हैं, ईंट रख के, एक दीवार इधर होती है और एक दीवार इधर होती है। किसके घर में चूल्हे हैं ऐसे अभी भी गाँव में, वो कमेंट कर सकता है। यहाँ पर लकड़ी और गोबर के बने हुए उपले डालते हैं, आग जलती है, इसके ऊपर ही तवा रख के खाना बनाते हैं, पतीला रख के पानी गर्म करते हैं, चाय बनाते हैं। और इसका जो टेस्ट होता है ना खाने का भाई, इस चूल्हे के खाने का टेस्ट जो होता है वो भाई किसी के भी दूसरे चूल्हे के खाने का टेस्ट आपको नहीं मिल सकता ऐसा। मतलब टू बेस्ट, इतना बढ़िया खाना बनता है इसमें आप सोच नहीं सकते हो। तो देखो यहाँ पर सब बच्चे ध्यान दो, और मैं आपको वन बाय वन बता रहा हूँ। Microwaves, short wavelength radio waves. तो माइक्रोवेव को शॉर्ट वेवलेंथ रेडियो वेव्स भी कहा जाता है। Microwaves are also known as short range, microwaves are also known as short wavelength radio waves. ये point. With frequencies in the gigahertz, इनकी फ्रीक्वेंसी गीगाहर्ट्ज में होती है, गीगाहर्ट्ज, जी एच जेड, याद रखिएगा। माइक्रोवेव की फ्रीक्वेंसी कभी भी इसमें नहीं होती किलो हर्ट्ज, इनमें नहीं होती हर्ट्ज, किसमें होती है? गीगाहर्ट्ज। गीगा का मतलब टेन टू पावर, सोचो टेन टू पावर सिक्स तो मेगा होता है, उसके ऊपर <coughs> गीगा होता है। बताओ एक गीगा में कितने हर्ट्ज होंगे? Cold klystrons, magnetrons and Gunn diodes. Due to short wavelength, they are suitable for the radar system used in aircraft navigation. देखो, they are suitable for radar system used in aircraft navigation. ध्यान से देखिए, यानी कि जो माइक्रोवेव होती हैं वो एयरक्राफ्ट नेविगेशन में यूज होती हैं। Radar also provides the basic for speed guns used to time fast balls, tennis servers, automobiles. Microwaves oven are interesting domestic application of these waves. सबसे आसान एग्जाम्पल कोई पूछे तो क्या बताओगे? Microwave oven. In such ovens, the frequency of the microwave is selected to match the resonant frequency of water molecule so that energy from the waves is transferred efficiently to the kinetic energy of the molecules. This raises the temperature of any food containing water. मतलब माइक्रोवेव से आप उसी खाने को गर्म कर सकते हो जिसके अंदर पानी हो, सूखी चीजों को इससे गर्म नहीं किया जा सकता। सच बात यह है कि हर चीज में कुछ ना कुछ पानी होता है बच्चों। कमाल की बात देखिए, आपको अगर कोई पूछता है माइक्रोवेव काम कैसे करते हैं, तो आपको बताऊं सच सच माइक्रोवेव काम कैसे करते हैं बच्चों। ये माइक्रोवेव है, इसके अंदर मैंने आलू रख दिया, आलू, मैं इस आलू को गर्म करना चाहता हूं, भूनना चाहता हूं। ये पिज्जा रख दिया, पिज्जा, ये क्या है? पिज्जा। किस किस को पिज्जा पसंद है लाइक करिए एक बार।
जिन बच्चों को पिज्जा पसंद है वो लाइक करिए। तो पिज्जा के अंदर जो वाटर मॉलिक्यूल होंगे उनके साथ ही रेजोनेंस करेगा, इसकी जो माइक्रोवेव निकलेंगी वो पिज्जा के मॉलिक्यूल के साथ रेजोनेंस करना शुरू करेंगी, और जो पिज्जा के अंदर वाटर मॉलिक्यूल हैं एच टू ओ वो वाइब्रेट करना शुरू कर देंगे, जिससे उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी। और भाई काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है ई बराबर three by two K B T. ये फॉर्मूला आपने पढ़ा है कभी? किसी भी चीज की काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला गैस की या मॉलिक्यूल की क्या होता है? ई बराबर three by two K B T. K B क्या होता है? केमिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, बीसी। ये बीसी वो नहीं जो आप सोच रहे हो। और टी का मतलब एब्सोल्यूट टेम्परेचर। तो देखो यहां पर टेम्परेचर है टी और एनर्जी है ई, तो E is proportional to temperature. तो जब आप माइक्रोवेव से इसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ाओगे तो इसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा और वो आलू या पिज्जा जो भी है गर्म हो जाएगा। तो पिज्जा खाने को मिलेगा उन बच्चों को जो इस टाइम लाइक कर रहे हैं सेशन को। बहुत जल्द आपको पिज्जा मिलने वाला है, ये मेरा आशीर्वाद। हिमांशी इसके नोट्स पीडीएफ में दे देंगे बेटा। कितने बच्चों को समझ में आ गया खाना गर्म कैसे होता है? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। अगर कोई आपसे पूछेगा कि खाना गर्म कैसे होता है माइक्रोवेव में तो आप बता दोगे या नहीं बता दोगे? पहली बात, ऐसे खाने को इससे गर्म नहीं कर सकते जिसमें पानी हो ना हो। अगर किसी खाने की चीज में पानी नहीं है तो इसको गर्म नहीं कर सकते। उत्कर्ष बेटा इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, ठीक है। फुल चैप्टर नोट समझ में आ रहा है? दोबारा बताऊं, अगर मेरे पास कोई पिज्जा है, पिज्जा, एक मिनट, हेलो टीम, मैं दिखाता हूं। ये मेरे पास कोई रोटी है, पिज्जा है, पिज्जा को आपने रख दिया माइक्रोवेव के अंदर, माइक्रोवेव में रोटी है, कोई रोटी, रोटी ला के दो जरा जल्दी फास्ट। तो रोटी है, रोटी को गर्म करना है, मेरी रोटी ठंडी हो गई। आजकल तो लोग जॉब करते हैं, हस्बैंड वाइफ दोनों, तो भाई दोनों ही जॉब करते हैं, तो उस चक्कर में क्या होता है दोनों को बाहर रहना पड़ता है, तो खाना एक बार रख के गर्म करके खाते हैं उसको फ्रिज में से निकाल निकाल के। तो फ्रिज के अंदर जो चीज़ रखी है ना उसको रख दिया हमने, और उसके वाटर मॉलिक्यूल होंगे खाने के अंदर, रोटी के अंदर भी पानी होता है, जब रोटी बनाते हैं तो पानी डाल के तो बनाते हैं आटे में, तो वाटर मॉलिक्यूल की काइनेटिक एनर्जी को बढ़ा देती है माइक्रोवेव्स जो होती हैं, और वाटर मॉलिक्यूल वाइब्रेट करने लगता है। ये देखो, ये रोटी है, ये रोटी ठंडी हो चुकी है बिल्कुल, समझ रहे हो। इस रोटी को बने हुए दो घंटे हो गए या एक घंटा, और इस रोटी के गर्म करना है मुझे, तो मैं क्या करूंगा, इस रोटी को स्टील की प्लेट में नहीं रखूंगा, <laughs> मेटल को नहीं रखना है हर चीज के लिए। ये रोटी किसकी है? पनीर की रोटी है, इसके अंदर पनीर है और बेसन है, है ना। तो इसको माइक्रोवेव में रख दिया, मान लो ये माइक्रोवेव है, तो इसके अंदर ना एक प्लेट घूमती रहती है, ऐसे देखी होगी आपने ध्यान से, ऐसी प्लेट, इसके बर्तन अलग से आते हैं। तो ये प्लेट रख दी, इस पर रोटी रख दी, ढक्कन बंद कर दिया, बटन दबा दिया। अब क्या होगा, जो इसके अंदर वाटर मॉलिक्यूल होंगे रोटी के, वो वाटर मॉलिक्यूल वाइब्रेट करना शुरू कर देंगे ऐसे, ऐसे, और आपको दिखेगा नहीं क्योंकि वाटर मॉलिक्यूल वाइब्रेट कर रहे हैं। तो जब वाइब्रेट करेंगे, अगर भाई एक बात बताओ, ये आपके हाथ हैं, अपने हाथ को जरा ऐसे करो, ऐसे करो, जल्दी करो, ऐसे, ओहो, ऐसे करो, जल्दी जल्दी जल्दी, मेरे साथ साथ करो, मैं देख रहा हूं कौन कौन कर रहा है कौन कौन नहीं कर रहा है, मैं सबको देख रहा हूं। अरे पढ़ने वालों, अब क्या हुआ, आपके हाथ ऐसे करने से क्या हुआ? जब आप अपने हाथ ऐसे करते हो तो आपके हाथ गर्म हो जाते हैं। इसी तरह माइक्रोवेव के अंदर भी वाइब्रेट करने से खाना गर्म हो जाता है। खाना क्या हो जाता है, गर्म। तो ये रोटी गर्म हो जाएगी, इसके अंदर वाटर के मॉलिक्यूल की काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी और kinetic energy directly proportional to temperature, तो टेम्परेचर बढ़ जाएगा। <laughs> समझ में आया? कितने बच्चों को समझ में आ गया? क्लियर समझ में आ गया सब बच्चों को, प्यारे बच्चों को मेरे? तो यार माइक्रोवेव ओवन इसी तरह काम कर लेते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। माइक्रोवेव ओवन का काम करना कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। एक चैप्टर एक ही इसमें खत्म करेंगे। तो माइक्रोवेव ओवन के बारे में लिखा हुआ है सब कुछ, इसको आप पढ़ लेना, मैंने पूरा एक्सप्लेन कर दिया इसको। ये क्या लिखा हुआ है, इंफ्रारेड वेव्स। दुनिया में जितनी गर्मी है, दुनिया में, दुनिया में जो भी गर्म है, जो भी गर्म है, मतलब इंफ्रा रेड वेव्स वहां हैं, वहां हैं। <laughs> अब मुझे हंसी आती है, जैसे आजकल मतलब ना, आजकल बहुत तरह से उल्लू बनाया जा रहा है। जैसे ऐसे कहते हैं, ओ I am hot, I am hot, I am hot. तो हॉट का मतलब क्या, उसमें से आग निकल रही है, आग निकल रही है तेरे अंदर से भाई, है ना। Hot, I am hot, you are hot. अबे हॉट क्या है भाई, भट्टी लगा रखी है या तुमने कोई यहाँ पर अंदर रेजिस्टेंस लगा रखे हैं, गर्मी निकल रही है तुम्हारे अंदर से। तो अगर कोई चीज हॉट होगी, अगर आप किसी को हॉट कह रहे हो तो उसके अंदर से इंफ्रारेड निकलेंगी, यानी कि जो भी गर्मी है दुनिया के अंदर वो किसकी वजह से, इंफ्रारेड की वजह से। गर्मी मतलब इंफ्रारेड, गर्मी मतलब इंफ्रारेड, मतलब मीडिया आपको उल्लू बना रहा है जबरदस्त तरीके से। ओ it is hot, she is hot, he is hot. क्या हॉट भाई, इंफ्रारेड है इसके अंदर, हर चीज के अंदर से इंफ्रारेड होती है। तो इंफ्रारेड की जो मेन मेन बातें हैं मैं बता देता हूं आपको। Infrared waves are produced by hot bodies. ये देख लो, जितनी भी हॉट बॉडी होती हैं उनके अंदर से इंफ्रारेड निकलती हैं मॉलिक्यूल्स। तो अगर कोई आपसे पूछे इंफ्रारेड कैसे पैदा होती हैं, तो हॉट बॉडीज एंड मॉलिक्यूल्स, ठीक है। This band lies adjacent to the low frequency and long wavelength. आ हा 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 यार, ये बात यहां पर बहुत बड़ी है बच्चों। इसकी लो फ्रीक्वेंसी, लो फ्रीक्वेंसी नोट कर लो सब बच्चे, लो फ्रीक्वेंसी एंड आहा, low frequency and long wavelength, long wavelength ये होता है इसका, low frequency and long wavelength. अच्छा, इसके बाद क्या लिखा हुआ है, एनसीईआरटी की एक लाइन में हजारों लाइन छिपी होती है, आपको पता है एनसीईआरटी की एक लाइन में हजारों लाइन छिपी होती है। This is because water molecules present in most materials readily absorb infrared waves, many other molecules, for example CO2, ये सब कुछ नहीं है काम का तुम्हारे। Infrared radiation also plays an important role in maintaining the earth warmth. देखो धरती के अंदर जो गर्मी है, आप बताइए आजकल ठंड हो रही है, अगर सूर्य देव ना निकले, अगर सोचो 10 दिन तक सूरज ना निकले तो क्या होगा, आप बताइए मुझे। अगर सिर्फ 10 दिन तक सूर्य भगवान दर्शन ना दें तो क्या होगा बच्चों? और आपको पता है पास्ट में ऐसा हो चुका है, फ्यूचर में ऐसा हो सकता है। एक बोलता है आइस एज, सुना आपने word ice age? Ice age क्या होगी? जब दुनिया के अंदर से गर्मी खत्म हो जाएगी, यानी कि हम कह रहे हैं जब अगर इंफ्रारेड खत्म हो गई, अगर इंफ्रारेड नहीं रही तो आइस एज आ जाएगी, मतलब सब कुछ जम जाएगा, सब कुछ जम जाएगा बच्चों, फ्रीज हो जाएगा सब कुछ और हमारी डेथ हो जाएगी। आप मेरी बात समझ रहे हो? आइस एज। और ये सब इंफ्रारेड की वजह से होता है। तो मोटा मोटा समझ लो कि जो भी चीज गर्म है उसके अंदर इंफ्रारेड निकल रही हैं। इंफ्रारेड तभी निकलती हैं जब कोई चीज गर्म होती है, तभी उसके अंदर से इंफ्रारेड निकलती है। क्लियर समझ में आ रहा है? ये समझ में आ गया आप सबको? विजिबल रेज क्या होती हैं? What are visible rays? Visible rays मैं आपको थोड़ा बता देता हूं। What are visible rays? What are visible rays बच्चों? Let us check. हमें नहीं दिख रहा है वो विजिबल नहीं है, जो हमें दिखता है विजिबल है, जो हमें नहीं दिखता वो अनविजिबल है। It is the most familiar form of electromagnetic waves. It is the part of the spectrum that is detected by the human eye. It runs from about 4 into 10 to power 14 hertz to about 7 into 10 to power 14 hertz और a wavelength range of about, देखो यहाँ पर पूरे चैप्टर में पढ़ने की चीज क्या है, एक तो ये it runs from about 4 into 10 to power 4 hertz to 7 into 10 to power 14 hertz, यानी कि हमारी आंखें बस इतनी फ्रीक्वेंसी देख सकती हैं। लाइट जो आपको दिख रहा है, जो आपको दिख रहा है विजिबल लाइट है। और इसकी जो वेवलेंथ होती है वो होती है 700 एंगस्ट्रॉम से चार सेवन हंड्रेड से 400 नैनोमीटर तक। तो इसके बारे में मुझे एक बात याद आती है, महाभारत की लड़ाई में अर्जुन ने कहा भगवान कृष्ण से, मैं नहीं लड़ूंगा। कि क्यों? कि ये पितामह भीष्म खड़े हैं, दादाजी मेरे, ये सब मेरे भाई भाई हैं, इनसे कैसे लड़ूं मैं? पितामह भीष्म ने मुझे गोद में खिलाया है, मैं इनसे कैसे लड़ूं केशव? तो कृष्ण जी कहते हैं मैं ही ईश्वर हूं, हे पार्थ, ये कोई ना तो बचेगा ना कोई जिंदा है, सब मैं कर रहा हूं, आप कुछ नहीं कर रहे हो। उसने कहा आप कैसे ईश्वर हो? कि ठीक है मैं अपना असली रूप दिखाता हूं आपको। तो भगवान कृष्ण ने उनको अपना विराट रूप दिखाया, असली रूप जो है विष्णु भगवान का। लेकिन अर्जुन ने कहा मुझे तो कुछ दिख नहीं रहा है, ये आप क्या बोल रहे हो प्रभु? तो फिर भगवान कृष्ण ने उसको दिव्य नेत्र प्रदान किए।
अब अगर हम इसको साइंटिफिकली सोचें तो हो सकता है कोई चश्मा दिया हो स्पेशल, जैसे आप थ्री डी मूवी देखने जाते हो तो आपको एक चश्मा पहनना पड़ता है, तो चूंकि जो विजिबल लाइट है उसको तो अर्जुन देख सकता था, लेकिन भगवान कृष्ण का जो विराट रूप था वो विजिबल लाइट का बना हुआ नहीं था, इसलिए उसको देख नहीं पाया। ठीक है ना? Hello Bhumit Bose, hello believer, Tanishka Singh, Vijay Meena, clear? तो बस आपको ध्यान रखना, विजिबल लाइट जो हमें दिखता है आसपास वो सब विजिबल लाइट है। ये बहुत छोटी सी वेवलेंथ है, इसके विजिबल लाइट के देखो इस तरह समझो आप, मैं आपको बताता हूं हमें कितना कम दिखता है बच्चों। हम सोचते हैं हम कितने घमंड करते हैं, इंसान के अंदर कितना घमंड होता है सोचो। ये विजिबल है जो आपको दिखता है, ये विजिबल है, और ये, ये क्या है? इंफ्रा, देखो कितना बड़ा इंफ्रा, और ये क्या है? अल्ट्रा। आहा, अगर इसको पूरा स्पेक्ट्रम मान लिया जाए तो विजिबल ये है, इंफ्रा ये है, और ये अल्ट्रा है। सोचो आप, बल्कि इससे भी बड़ा कहूंगा मैं इंफ्रा को, इंफ्रा को मैं इतना बड़ा कहूंगा, देखो ये देखो। और हम घमंड करते हैं ये मैं हूं, ये मेरा घर है, ये मेरा प्लॉट, ये मेरी गाड़ी। अरे भाई जो दिख रहा है वही नहीं है, और भी बहुत सारी चीजें हैं। तो जो भूत की कॉन्सेप्ट है, आपको पता है जो भूत की कॉन्सेप्ट कही जाती है, भूत, बहुत से लोग दावा करते हैं भूत दिखा, मुझे तो नहीं दिखा आज तक, सच बताऊं। मैं शमशान घाट में भी गया अपने गाँव के, वहां बैठा मैं रात को भी दो बजे तक बैठा रहा रात को, और वहां पर साइड में एक चिता भी जल रही थी, एक दादी जी की डेथ हुई थी हमारी पड़ोस की। लेकिन मेरी घर आकर बहुत पिटाई हुई, मुझे बुखार तो चढ़ गया अगले दिन, शायद डर के मारे, लेकिन मुझे भूत दिखाई नहीं दिया। तो भूत क्या होते हैं? भूत, जिन्न, प्रेत, ये सब क्या है? ये सब वो है जो हमें दिखते नहीं। अगर साइंटिफिकली सोचें तो भूत प्रेत, इसको बोलते हैं पैरानॉर्मल साइंस या पैरा साइंस भी कह सकते हो, मतलब study of the things which can't be seen by the naked eyes. अब बहुत से बच्चे डर रहे होंगे, <laughs> किस किस को डर लग रहा है? तो हो सकता है आप यहाँ बैठे हो, पढ़ रहे हो मोबाइल में, लेकिन आपके साइड में कोई बैठा हो, किसको पता है, और आपको दिख नहीं रहा है ना आपके घर वालों को दिख रहा है, कोई बैठा हो आपके साइड में ही, क्योंकि वो इंफ्रा से बना हुआ है, उसकी बॉडी में इंफ्रा लाइट है बस, विजिबल लाइट है ही नहीं वहां, तो आप देख ही नहीं पा रहे उसको। हमारी आंखें तो केवल विजिबल लाइट को देख पाती हैं। चार हजार एंगस्ट्रॉम से, अब मैं क्या बताऊं, चार हजार एंगस्ट्रॉम से सात हजार एंगस्ट्रॉम तक को ही देख पाते हैं हम, समझे? और दोस्तों मेरा प्लस कोर्स आने वाला है ट्वेल्थ का, तो आप मुझे कमेंट करके बताइए मैं अपना प्लस कोर्स चैप्टर वाइज लाऊं या पूरा एक साथ ले आऊं ढाई महीने का, क्योंकि अप्रैल में आपके पेपर शुरू हो जाएंगे, मार्च बीस से और दस अप्रैल के बीच में आपके पेपर टर्म टू शुरू हो जाएंगे। सो कृपया मुझे कमेंट करके बताइए मैं एक साथ पूरा कोर्स ले आऊं या फिर चैप्टर वाइज लाऊं। और कितने बच्चे भूत को मानते हो? क्या भूत होते हैं? क्या भूत होते हैं? भूत, जिन्न, प्रेत, कुछ भी कह सकते हो, होते हैं। आप मानते हो इनको?
Option A yes, option B may be, may be, option C no. जल्दी बताइए। टन टन। अनुगिल के सपने में भूत आते हैं। हो। भूमित बॉस बिल्कुल, stylish, butterscotch, Santosh Kumar, Harshita Chauhan, Harris, her Harasis, they are actually good and bad spirits. Okay, Santosh Kumar, Sonu Pandey, Sher S K, butterscotch seven, stylish Rajput, Nikhil Tiwari, Jyoti, Ghulam Subhani C, Harshita Chauhan, stylish, Suman Kumari. चलो सोनू पांडे, ज्योति, शेर एस के, तो सबका आंसर आ चुका है। ज़्यादातर बच्चों ने कहा है होते हैं, ज़्यादातर बच्चों ने कहा नहीं होते हैं, लेकिन ज़्यादातर बच्चों ने मना किया है, ज़्यादातर बच्चों ने मना किया है कि भूत नहीं होते। एक बार अगर आपको लग रहा हो कि मैं आपके साथ बहुत मेहनत कर रहा हूं तो भाई एक बार लाइक कर दो इस सेशन को, क्योंकि मैं देख रहा हूं सारे बच्चों ने अभी तक लाइक नहीं किया है। प्लस कोर्स एक तारीख से शुरू हो जाएगा। Ritesh Pandey don't worry, stylish Rajput, Ghulam Subhani B, Ghulam Subhani पहले आपने सी आंसर दिया था, बी दे रहे हो। <coughs> ठीक है, तो विजिबल लाइट को देख सकते हो आप। अल्ट्रावायलेट रेज क्या होती है, ये सवाल काफी इंपॉर्टेंट है। In it covers wavelengths ranging from four into ten to power minus seven metre से six into ten to power minus ten metre. मतलब सच बताऊं तो 400 नैनोमीटर से 400 नैनोमीटर से ये 0.6 नैनोमीटर तक होती है। ये इनकी वेवलेंथ है लैम्डा। ठीक है, और एक बात सुनिए, मैं आपको जहां पर इंपॉर्टेंट होगा उसको अंडरलाइन करूंगा, तो ये मैंने अंडरलाइन कर दिया। The sun, the sun is the important source of ultraviolet light. अगर कोई आपसे पूछे कि अल्ट्रावायलेट लाइट का मुख्य सोर्स क्या होता है तो सन बोलोगे आप। But fortunately most of it's absorbed in the ozone layer in the atmosphere at an altitude of about 40 से 50 किलोमीटर। ओजोन लेयर, ये हमारी अर्थ है, ये हमारी अर्थ है, और अर्थ के ऊपर एक ओजोन लेयर होती है, ग्रीन कलर से दिखा रहा हूं मैं, और सन ये है, यहाँ पर सन भगवान हमारे सूर्य भगवान रेड कलर से दिखाता हूं मैं। तो सूर्य से जो रेड आती है उसको ज़्यादातर ये रिफ्लेक्ट कर देती है, एब्जॉर्ब कर लेती है, और हमारे पास कम आ पाती है। हमारे पास क्या आती है, कम आती है। अगर सोचिए सारी अल्ट्रावायलेट रेज हमारे पास आ जाती तो क्या होता बच्चों, सब लोगों को कैंसर हो जाएगा। इसलिए हमारी जो, हमारी जो वो है ओजोन लेयर, ओजोन लेयर को बचाना बहुत जरूरी है। ओजोन लेयर, ओजोन लेयर किस तरह खराब होती है अगर आपको पता हो तो कमेंट करके बताइए। जैसे आजकल कहा जाता है कि किसानों की पराली जलाने से पोल्यूशन होता है, तो होता होगा, चलो मान लेते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा पोल्यूशन करने वाली चीज़ें हैं एसी, एसी, रेफ्रिजरेटर और गाड़ियां। आपको, आपने देखा यूरोप में बर्फ पड़ता है तो यूरोप के लोग बिल्डिंगों के ऊपर शीशा लगाते हैं, लेकिन इंडिया के लोग नकल करके शीशा लगाते हैं। अरे भाई इंडिया एक गर्म देश है, यहाँ पर गर्मी बहुत पड़ती है, आप शीशा क्यों लगा रहे हो? मुझे आज तक समझ में नहीं आया। पूरी बिल्डिंग बनाएंगे अच्छी खासी, सामने शीशा लगा देंगे, पूरी बिल्डिंग पे शीशा लगा देंगे फालतू में। और शीशा लगाने से क्या होगा? ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी, क्योंकि शीशे वाली बिल्डिंग को ठंडा करने के लिए आपको एसी लगाने पड़ेंगे। आपने एसी बहुत सारी बिल्डिंग देखी होंगी जिनमें लाइन से एसी लगे होते हैं। आप देखना कभी नोएडा आकर, दिल्ली, गाजियाबाद, इतने एसी लगे होते हैं। और आप मॉल जाते हो ना, मॉल में घूमते हो आप ऐसे और फिर आप फोटो डालते हो, फिर एक फोटो डालते हो आप। इवन जब आप फोटो खींचते हो, जब आप डेटा यूज करते हो, तब भी आप ग्लोबल वार्मिंग कर रहे हो। तो मॉल में जाके आप ऐसे खींचते हो और फिर आप लिखते हो फीलिंग ऑसम, फीलिंग ऑसम। लेकिन मॉल में इतने एसी लगे होते हैं आपको पता नहीं है। और मॉल वाले तो सर्दियों में भी एसी चलाते रहते हैं, पता नहीं भाई क्या है। कई बार तो लोग पिक्चर देख रहे हैं, ठंड लग रही है उनको, फिर भी एसी चला के रखेंगे, लेकिन उसको भी लोग कूल समझते हैं, फैशन। अरे हम मूवी देखने गए थे आज, कौन सी, स्पाइडरमैन, कहाँ? अरे यहीं पर देखी थी एक थिएटर में, भाई मजा आ गया। क्यों भाई? ठंडा था बहुत। अरे ठंडा था तो घर में ही आ ले यार, रिजाई मत ओढ़, बिना रिजाई के रह ले, कपड़े मत पहन, ज-, कम कपड़े पहन ले, मतलब हद है भाई। एसी चलाए रखेंगे बिना मतलब। और जो एसी चलते हैं इनसे निकलती है क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस। क्या निकलती है? C C L six. C C L six. बहुत नकली मामला चल रहा है इंडिया में। इंडिया के लोग नकलची नकल करते हैं, कई बारों में दिखावा करते हैं, बिल्कुल फालतू का एसी चला रखा है। और रेफ्रिजरेटर पूरे फ्रिज के अंदर मैंने देखा, कई घरों में मैंने देखा, कई बार हमारे घर में भी होता है, एक फ्रिज है बड़ा सा लेंगे, पहले छोटा फ्रिज था, काम चल रहा था, हम्म, मिस्टर शर्मा ने बड़ा फ्रिज लिया है, ए जी मुझे भी बड़ा फ्रिज चाहिए, नहीं तो खाना नहीं बनाऊंगी आज। अरे भगवान छोटे फ्रिज ले ले, हमें जरूरत नहीं है। नहीं जी देखो फ्रिज बड़ा चाहिए मुझे, लंबे वाला, मेरे से भी लंबा। तो उसको सामान कैसे निकालेगी? सीढ़ी लूंगी मैं, लिफ्ट लगवाऊंगी, लेकिन फ्रिज मुझे बड़े वाला चाहिए। <coughs> क्यों भाई, क्यों भाई? क्योंकि पड़ोसी ने ले लिया फ्रिज बड़े वाला, हम भी लेंगे। और जितना बड़ा फ्रिज होगा उतना ही ज्यादा उसमें से क्या निकलेगा? क्लोरोफ्लोरोकार्बन रेडिएशन। और भाई हमारी ozone layer, yes Ghulam Shobhani double door, हमारी ओजोन लेयर डिप्लीट हो रही है बहुत तेजी से। जब भी कोई फ्रिज चलता है, जब भी कोई एसी चलता है, तो समझ लो ओजोन लेयर डिप्लीट हो रही है। यस और नो?
यस और नो जल्दी बताओ। कितने बच्चे मानते हैं कि ओजोन लेयर को नुकसान हो रहा है इन सब चीजों से? और ओजोन लेयर के लिए अल्ट्रावायलेट रेज हैं। अगर आजकल कैंसर बढ़ रहा है बहुत ज़्यादा, मेरी मम्मी को कैंसर हुआ था पैर में, अब तो ठीक है भगवान के आशीर्वाद से। उनके पैर में कैंसर हुआ, मेरी मम्मी, अपनी मम्मी, उनको हमने एम्स में दिखाया, पहले बहुत सारे डॉक्टर को दिखाया, कुछ नहीं फ़ायदा हुआ, फिर एम्स ले गए, बहुत धक्के खाए, फिर एक भले इंसान मिले हमारे गांव के पास के, शर्मा जी हैं, चाचा जी लगते हैं हमारे, उनके थ्रू हमें एडमिशन मिला वहाँ पर, उन्होंने हेल्प करी हमारी, काफ़ी गाइड किया, मतलब लाइन में तो लगना पड़ा थोड़ी। मेरे स्टूडेंट थे वहाँ, दो स्टूडेंट मिल गए मेरे पढ़ाए हुए जो वहाँ डॉक्टर हैं अभी एम्स में ही, उन्होंने बहुत हेल्प करी। तो इतना देखा मैंने, आप यकीन नहीं करोगे, एम्स के अंदर इतने पेशेंट कैंसर के, ऑन्कोलॉजी डिपार्टमेंट बोलते हैं इसको, मुझे पहली बार पता चला कि कैंसर डिपार्टमेंट को ऑन्कोलॉजी बोलते हैं, आप मजाक में लेते हो हर चीज़ को। भाई बीस बीस साल के लड़के, पंद्रह पंद्रह साल के लड़के, बच्चे छोटे छोटे से लेकर नाइन्टी नाइन्टी ईयर्स की females, old age males, cancer इतना हो रहा है आप सोच नहीं सकते। इतने लोग कैंसर में इस टाइम परेशान है आप सोच नहीं सकते। और इसका मुख्य कारण है ओजोन लेयर, ओजोन लेयर का डिप्लीशन और भाई पेड़ों का काटना, पॉल्यूशन। एक्सरेज तो आपको पता ही होगा, एक्सरेज की जो वेवलेंथ होती है, पूरा चैप्टर मैंने, अगर कोई बच्चे इस वीडियो को देख लेगा ना तो उस चैप्टर को कितना जबरदस्त फोड़ देगा। Beyond UV region, UV region के बाद, यूवी रीजन के बाद आती हैं एक्सरे आती हैं। तो कोई पूछे कि एक्सरे जो हैं वो यूवी रीजन से पहले आती हैं बाद में, तो बियॉन्ड बाद में। और इनकी जो वेवलेंथ होती है वो ten to power minus eight metre से लेकर ten to power minus thirteen metre तक होती है। One common way to generate X-rays to bombard a metal target by high energy electrons. मतलब किसी मेटल को आप हाई एनर्जी इलेक्ट्रॉन से बम्बार्ड कर दो तो क्या निकलेंगी, एक्सरेज निकलेंगी। इसलिए जब आप हॉस्पिटल जाते हो तो यार जेनेटिक्स को चेंज किसने किया? हमें भगवान ने बीमार पैदा नहीं किया गुलाम शुबानी, भगवान ने हमें स्वस्थ पैदा किया। जेनेटिक्स में उसको बोलते हैं म्यूटेशन। मुझे इतनी बायोलॉजी आती है। म्यूटेशन कैसे होता है? रेडिएशन से होता है। आपने देखा नहीं स्पाइडरमैन, उसमें कौन सी मूवी है वो, जो वो हल्क, हल्क वाली मूवी में एक नॉर्मल इंसान रेडियो एक्टिव रिएक्टर में गिर जाता है और वो हल्क बन जाता है। फिर रेडिएशन पैदा किए जा रहे हैं, आपको बीमार किया जा रहा है, पूरा माफिया है, पूरा माफिया है भाई। डॉक्टर ही बीमार कर रहे हैं आपको, मतलब पूरा मेडिकल फील्ड ही आपको बीमार कर रहा है। एक्सरेज आर यूज्ड, और जितने पेस्टिसाइड यूज हो रहे हैं खाने में, और जो बाहर हम खाना खाते हैं, जो फास्ट फूड आप खाते हो, ये क्या है? X-ray are used as diagnostic tool in medicine and treatment of certain forms of cancer because X-rays damage or destroy living tissues and organisms. Care must be taken to avoid unnecessary और ओवर एक्सपोजर। हॉस्पिटल में लिखा होता है कि जहां एक्सरे हो रहा हो वहां पर आप मत जाओ।
अगर आपका एक्सरे होना है तो आप ही जाओ, उसके साथ के जो तीमारदार हैं उनको बाहर रोक दिया जाता है, क्योंकि एक्सरेज बहुत खतरनाक होती हैं, ठीक है ना। एक्सरेज से हमें नुकसान हो सकता है, हमारे टिश्यू, हमारे टिश्यू को नुकसान हो सकता है। गामा रेज, गामा रेज की फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? Ten to power minus ten metre से ten to power minus fourteen metre. ये हाई फ्रीक्वेंसी होती है और ये केवल रेडिएशन जब होता है न्यूक्लियर रेडिएशन, उससे निकलती है अल्फा बीटा गामा। तो इनको प्रैक्टिकल लाइफ में आप नहीं देख सकते, ये तो केवल बच्चों, अ, केवल न्यूक्लियर रिएक्टर रेडिएशन में ही होता है। पॉइंट्स टू पॉन्डर आप जरूर पढ़ के जाना, ये पांच पॉइंट्स टू पॉन्डर हैं, तो ये पांचों पॉइंट्स टू पॉन्डर आप पढ़ लेना एक बार इस क्लास के बाद ही, बाद में वेट मत करना। पहले आप पढ़ते नहीं हो, बाद में आप फिर फिजिक्स का पेपर देख के रोते हो। इससे अच्छा आप point number one, point number two, point number three, point number four, point number five अभी पढ़ लेना। और हमारा <coughs> एक बहुत बड़ा फीचर है, अ, एक सवाल पूछूंगा लास्ट में, रुकिएगा थोड़ी देर। आस्क डाउट फीचर आपको पता ही होगा, तो ATC10 code use करके Unacademy app डाउनलोड कर लीजिए और आस्क डाउट फीचर यूज कर लीजिए, इसका बहुत बेनिफिट होगा आपको और इससे आपको प्राइस भी मिल सकता है। Unacademy फ्री स्पेशल क्लास, मेरी स्पेशल क्लास चल रही है, देखिए। जब ट्वेल्थ का टर्म फर्स्ट पेपर था, मैंने तीन घंटे का एमसीक्यू सेशन लिया था, आठ सौ चौदह एनरोलमेंट हुए थे इसमें आठ दिसंबर को, याद होगा पुराने बच्चों को। तो अभी भी मेरी स्पेशल क्लास चल रही है, वो भी आप ज्वाइन कर लीजिए। Unacademy ऐप डाउनलोड करके मुझे फॉलो कर लो, हेड डेडिकेट कर दो और सारे बच्चे मेरी स्पेशल क्लास के लिए इनरोल कर लो। ये बैच जो चल रहा है एक्सपीडिशन बैच, ये चल रहा है इलेवेंथ क्लास के लिए और बहुत तकड़ा बैच चल रहा है। इसमें तमसा मैम, मैं, राहुल सर, अंजना मैम पढ़ाते हैं और मेरा फिजिक्स का पार्ट मैं पढ़ा रहा हूँ और हमारा बहुत बढ़िया बैच चल रहा है। ये होता है मंडे वेडनेसडे फ्राइडे शाम को छः बजे, तो इसको आप ज्वाइन कर लीजिए और ये प्लस वाले बच्चों के लिए। इसके अलावा आप स्पार्क बैच ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें इतने बड़े बड़े टीचर पढ़ा रहे हैं, Monika ma'am, Ashok Meena, S Mani, Kirti Sharma, Rahul Mohani sir. और एक बैच है हमारा साइंस के लिए, शाइन बैच, इसमें सुमित ठाकुर, अशप्रीत मैम, राहुल डूडी, तमसा त्यागी और विशाल महाजन सर पढ़ा रहे हैं। कोई भी बैच ज्वाइन करिए, ATC10 code के साथ करिए। So thank you very much, let's crack it. और अब आपका कोई सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं एंड प्रॉमिस करिए कि सर आपका कोड यूज करेंगे। पूरा चैप्टर खत्म कर दिया, जो बच्चे समझ गए लाइक ठोकिए। पूरा चैप्टर खत्म कर दिया, एक एक लाइन पढ़ाई है एनसीईआरटी की, एक्स्ट्रा बहुत कुछ बताया है। डिप्लीशन लेयर को बचाने के लिए, ओजोन लेयर को डिप्लीट होने से बचाने के लिए पेड़ लगाइए। जब फ्रिज के अंदर ज़्यादा सामान ना रखा उसको बंद कर दीजिए। आजकल सर्दी है तो फ्रिज को बंद ही रखिए, थोड़ा बहुत चला लीजिए ताकि उसमें स्मेल ना हो। एसी का यूज़ मत करिए फालतू में। गाड़ी अगर धूल ना हो तो गाड़ी की खिड़की थोड़ी खोल के एसी बंद कर दो, क्योंकि इससे हमारी डिप्लेशन लेयर जो है बहुत, जो हमारी ओजोन लेयर है उसको बहुत नुकसान होता है। तो यार अगर एटमॉस्फेयर बचेगा बच्चों तभी तो कुछ करोगे, जब एटमॉस्फेयर बचेगा तभी तो हम जिंदा रहेंगे यार। अगर आपकी जो हमारी डिप्लेशन, जो ओजोन लेयर है वो टूट गई ना यार, तो भाई पता क्या होगा, अल्ट्रावायलेट रेज नीचे आ जाएंगी, सब खत्म, सबको कैंसर हो जाएगा एक सेकंड के अंदर।
अब मैं आपके नाम शाउट कर रहा हूँ जिन बच्चों ने लाइक कर दिया है। देवांशी जे, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, thank you. Stylish Rajput, chapter खत्म। शे, एस, शेर एस के, अच्छा मंडे को इसका मेंटी होगा, याद रखिएगा, मंडे को मेंटी होगा। और एक बात और कहना चाहता हूँ, ये देखो होमवर्क, होमवर्क नोट कर लो जरा, होमवर्क होमवर्क नोट कर लो सारे बच्चे, होमवर्क नोट कर लीजिए प्लीज, क्योंकि होमवर्क करना बहुत जरूरी है। होमवर्क एक्सरसाइज में से होमवर्क जो करना है, क्वेश्चन नंबर 8.3 मैं चेक करूंगा, 8.5, 8.7 और 8.10, ये चार क्वेश्चन आपको होमवर्क में करने हैं सिर्फ। 8.10 अगर करोगे तो लिखिए यस सर करेंगे सर। केवल ये चार क्वेश्चन आपको होमवर्क में करने हैं और कुछ नहीं करना है। इसके अलावा एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स कौन से करने हैं बच्चे मुझसे पूछ रहे थे, 8.2 और 8.4 और 8.5। तो मैंने आपको तीन एग्जाम्पल दिए हैं और चार क्वेश्चन दिए हैं सिर्फ, ये कर लेना आप लोग। देवांशी सबसे <laughs> टफ चैप्टर है बेटा ऑप्टिक्स। ईशा इतना सारा नहीं है बेटा, देखो चार क्वेश्चन प्लस तीन क्वेश्चन, सात सवाल करने हैं आपको और पॉइंट्स टू पॉइंटर पढ़ने हैं, इससे आसान क्या होगा सोचिए। सोनू पांडे आपने Unacademy ऐप ज्वाइन कर लिया है लेकिन आपने ATC10 code use नहीं किया तो कर लेना। स्टाइलिश राजपूत हेलो, सोनू पांडे, गुलाम सुबानी कैसी लगी class? Anu Gill and sir assignment 2 in plus course, ठीक है हाँ आपने मुझे याद दिला दिया, प्लस कोर्स में असाइनमेंट भी देने हैं। हर्षिता चौहान, ज्योति, बटर स्को 7, ईशा, इतना सारा बेटा फिजिक्स पढ़ना है, हिस्ट्री नहीं पढ़ रहे हो, केमिस्ट्री नहीं पढ़ रहे हो। Suman Kumari, Harshita, how was the class, एक बार कमेंट जरूर करके बताइए, मेरी हिम्मत बढ़ जाएगी थोड़ी सी। Weekly plan for term 2, Khushi Jaiswal, believer, Jyoti, Sonu Pandey, Sher S K, Devanshi J. और आज 6 बजे प्लस कोर्स है 11th वालों के लिए, वो आ जाना। और मंडे को 3 बजे इसका मेंटी होगा, सारे बच्चे सबसे सबसे स्वागत है। और आपको क्लास में मजा आया हो तो लाइक करिएगा। और भाई इस चैप्टर को एक बार दोबारा देख लेना, पूरा चैप्टर फोड़ दिया मैंने, मैं नहीं खींच रहा आपका चैप्टर कि आज ये टॉपिक, आज पूरा चैप्टर फोड़ दिया। <laughs> Bye bye, thank you Suman, thank you Harshita, Devanshi J, पंडित का छोरा, Jyoti, best out of best, बहुत अच्छा रहा class sir, thank you. Ghulam Subhani, bye bye, सलाम वालेकुम गुलाम भाई, amazing as usual, thank you Anu, thank you Anu याद दिलाने के लिए कि डीपीपी देनी है प्लस में। हर्षिता चौहान सर 30-70 रेशो में टर्म नहीं बेटा, अभी कुछ पता नहीं है। सोनू पांडे, ज्योति, शेर एस के, Shyam Dutta, Suman Kumari, Anurag Gupta, bye sir, butterscotch, bye bye, love you all. और भाई सबको मैरी क्रिसमस, सबको मैरी क्रिसमस, क्योंकि आज क्या तारीख है, 24 है ना, हाँ 24 तारीख है आज, तो कल, कल क्रिसमस है, आज रात से 12 बजे सबको मैरी क्रिसमस। और प्रभु यीशु, यीशु आप सबको बहुत कामयाब करें, आप खुश रहें।